Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and EditorialAnalysis of 17th of April 2022. तो गाइज आज है तारीख 17 अप्रैल 2022 और है संडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। The Hindu कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोग को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav Education. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो, अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को Pdf link के नाम से एक लिंक मिल जाएगा। जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर आप लोगों को डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ और डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स प्रोवाइड करवा दिए जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है लिडर रिवर को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि यूपीएससी प्रीवियस ईयर 2017 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये बोलता है ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स, यहाँ पर इसको कौन पब्लिश करता है? Option A World Economic Forum, option B United Nation Human Right Council, option C United Nation Women, या फिर option D World Health Organization. तो इसका सही आंसर आप सभी लोगों को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आप लोगों को टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है। अदरवाइज वहाँ से आंसर नहीं मिलता है तो कोई परेशान होने की जरूरत नहीं है। वीडियो के लास्ट में मैं आपके साथ इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन करूंगा। तो चलो शुरुआत करते हैं। पेज नंबर वन पर ये सबसे पहला आर्टिकल देखने को मिलेगा। इस आर्टिकल में कुछ ज़्यादा डिटेलिंग इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन तो नहीं है, बट यहाँ पर कुछ फैक्चुअल सी इन्फॉर्मेशन है जिसको आप लोग यहाँ पर ध्यान रख सकते हो। बात की गई है, देखो चाइल्ड लाइन हेल्पलाइन नंबर है, child line emergency helpline number 1098, जिसको बोला जा रहा है मे बी यहाँ पे मर्ज किया जा सकता है नेशनल इमरजेंसी हेल्पलाइन के साथ में, जो नंबर है 112। तो दोनों को मर्ज करने के बारे में यहाँ पर चर्चा की जा रही है। तो फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन क्या है? फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन यह है कि जो ये चाइल्ड लाइन 1098 वाला नंबर है ये 24/7 इमरजेंसी लाइन नंबर है जो कि अवेलेबल है। बट इसको ये भी बोला जाता है कि दुनिया का एक सबसे बड़ा इमरजेंसी हेल्पलाइन सर्विस ये है जो कि बच्चों के लिए डेडिकेट की गई है। तो बच्चों के लिए यहाँ पर इस प्रकार से इमरजेंसी सर्विस जो है ये पूरे दुनिया में इतनी बड़ी सर्विस नहीं देखने को मिलेगी जो कि India के अंदर ये चाइल्ड लाइन हेल्पलाइन नंबर देखने को मिलता है। अगेन यहाँ पर जो भी बच्चा परेशानी में है, ठीक है, तो वो यहाँ पर इस हेल्पलाइन से मदद ले सकता है, उसको असिस्टेंस दिया जाएगा, उसको यहाँ पर सपोर्ट प्रोवाइड करवाया जाएगा। इनफैक्ट ये भी बताया गया हर साल 50 लाख के आसपास यहाँ पर कॉल्स एनुअली रिसीव करी गई हैं, तो ये भी एक डेटा यहाँ पर आप मेंशन देख पाओगे।
उसके बाद ये बताया गया इसके कॉल सेंटर्स कहाँ कहाँ पर हैं, ठीक है, कितने कॉल्स आते हैं साल के अंदर, तो वो सारी इन्फॉर्मेशन है जो कि अगेन हमारे लिए कुछ खास इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी नहीं। बस खाली इतना ही छोटा सा इन्फॉर्मेशन था जो कि आप लोग ध्यान रख सकते हो, क्योंकि इसके ऊपर कोई भी एडिटोरियल्स या फिर बड़ा आर्टिकल्स पब्लिश होगा तो उसको हम लोग क्लियरली समझ पाएंगे, क्योंकि हमारा बेस क्लियर है कि हाँ इन दोनों हेल्पलाइन नंबर को मर्ज करने के बारे में चर्चा की जा रही है। चलो आगे बढ़ते हैं अगले इंपॉर्टेंट आर्टिकल पर। देन उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट आर्टिकल आता है। हमारे प्राइम मिनिस्टर ने, पीएम मोदी ने एक स्टेटमेंट दिया है, उस स्टेटमेंट को लेकर काफ़ी चर्चा हो रही है। वो यहाँ पर ये बोलते हैं कि हम लोगों को एक लोकल प्रोडक्ट्स ही इस्तेमाल करने चाहिए। अगर हम लोग लोकल प्रोडक्ट्स को इस्तेमाल करेंगे तो इससे क्या होगा, India आत्मनिर्भर बनेगा, सेल्फ रिलायंट बनेगा। ये सारी बातें यहाँ पर बोली गई हैं। जब इन्होंने यहाँ पर एक स्टैचू, जो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो, लॉर्ड हनुमान जी का यहाँ पर स्टैचू है गुजरात के अंदर, तो इसको अनवील किया और लगभग ये 108 फुट टॉल यहाँ पर ये फिगर आपको देखने को मिल रही है। तो हनुमान जयंती के ओकेजन पर ये काम किया गया है। वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से यहाँ पर इन्होंने यहाँ पर अनवील किया है पूरे स्टैचू को और वहीं पर ये सारे स्टेटमेंट दिए। प्राइम मिनिस्टर ने यहाँ पर बोला इस ओकेजन के अंदर कि हम लोग आत्मनिर्भर भारत के ऊपर भी फोकस कर सकते हैं। कंट्री को यहाँ पर डायरेक्टली क्या करना होगा, सेल्फ रिलायंसी के ऊपर फोकस करना होगा। लोगों को यहाँ पर अपनी चॉइसेस यहाँ पर चेंज करके जो इंडियन प्रोडक्ट्स हैं उसको यहाँ पे यूज़ करना होगा, ठीक है। तो इंडियन प्रोडक्ट्स हम लोग यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली उसका प्रोडक्शन भी India के अंदर होने वाला है। इससे यहाँ पर एक सर्कल चलेगा जिससे हमारी इकॉनमी जो है वो जनरेट होती हुई नजर आएगी और ख़ासकर जो आज के टाइम पर अलग अलग कंट्रीज़ के ऊपर डिपेंडेंसी है वो बेसिकली डिपेंडेंसी हमारी ख़त्म हो जाएगी। फिर लास्ट में ये बोलते हैं कि अगर हम लोग इस प्रकार से लोकल प्रोडक्ट्स का यूज़ करते हैं तो आने वाले 25 सालों के अंदर क्या होगा, हम लोग के यहाँ पर अनएम्प्लॉयमेंट वगैरह जैसी चीज़ देखने को मिलेगी नहीं, ठीक है। तो ये लास्ट में इनके थ्रू एक स्टेटमेंट दिया गया। क्लियर हुआ? तो एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन था ये भी, इसको भी ध्यान में रख सकते हो। उसके बाद एक आर्टिकल ये है, ये आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो कि आप लोगों को अपने पास नोट डाउन भी करके रखनी होगी। यहाँ पे देखो एक कंट्रोवर्सी चल रही है, किस चीज़ को लेकर, ओपीएस को लेकर। ओपीएस क्या है, यह है ओल्ड पेंशन स्कीम। बहुत सारे स्टेट्स यहाँ पर बोल रहे हैं कि हमें ओल्ड पेंशन स्कीम वापस से रिस्टोर करनी है, वापस से पहले वाला जो पेंशन का सिस्टम है वो लेकर आओ। अभी कौन सा है, अभी नेशनल पेंशन सिस्टम चलता है। तो दोनों के बीच का अगर आप लोगों ने डिफरेंस समझ लिया तो इस पूरे मुद्दे को आप समझ जाओगे, ठीक है। तो चलो मैं आपको समझाता हूँ आखिरकार मुद्दा चल क्या रहा है। पहले हम लोग कुछ डेटा कवर करते हैं, बात क्या की जा रही है। छत्तीसगढ़ के जो हेल्थ मिनिस्टर हैं, साथ साथ कांग्रेस लीडर हैं टी एस सिंह। अब इन्होंने सैटरडे में बार बार बोला है कि भाई जो ओल्ड पेंशन स्कीम है गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के लिए उसको रिस्टोर कर देनी चाहिए हिमाचल प्रदेश के अंदर, ठीक है, ये यहाँ पर बोला गया। और केवल ना हिमाचल प्रदेश, बहुत सारे स्टेट्स के अंदर यहाँ पर चर्चा की जा रही है कि हमें ओल्ड पेंशन स्कीम चाहिए। तो इसको लेकर हम समझते हैं, ये आर्टिकल पहले भी पब्लिश हुआ था इंडियन एक्सप्रेस के अंदर और अब कुछ दिनों बाद यहाँ पर ये The Hindu के अंदर पब्लिश हुआ है। तो कॉन्टेक्स्ट ये है कि बहुत सारे स्टेट्स डिमांड कर रहे हैं कि हमें ओल्ड पेंशन स्कीम रिस्टोर कर दो, हमें वापस से ओपीएस वाली स्कीम दे दो, पुरानी वाली। लेकिन आज के टाइम पर कौन सी चलती है, आज के टाइम पर चलती है एनपीएस, नेशनल पेंशन स्कीम। तो दोनों के बीच का डिफरेंस मैं आप लोगों को बताऊंगा, काफ़ी सिंपल से शब्दों में आप लोग समझ जाओगे, थोड़ी देर वेट करो।
अब हुआ क्या है, देखो राजस्थान भी यहाँ पर ये बोलता है, राजस्थान ने भी बोल दिया है कि हम लोग अपने ओल्ड पेंशन स्कीम को वापस से लेकर आएंगे। छत्तीसगढ़ ने भी बोल दिया, उसके साथ साथ केरला, आंध्र प्रदेश, असम, इन्होंने भी अपनी अपनी कमिटीज़ बना दी हैं इस ओल्ड पेंशन स्कीम को लेकर कि हम लोग भी इसको वापस से लेकर आएंगे। अब ओल्ड पेंशन स्कीम को समझने से पहले आपको समझना होगा नेशनल पेंशन स्कीम, ठीक है। पहले इसको समझते हैं, फिर उसके बाद ओपीएस समझेंगे, दो दोनों के बीच का डिफरेंस आपको क्लियर हो जाएगा क्यों लोग यहाँ पर ओपीएस की मांग कर रहे हैं। तो हम लोग जब बात करते हैं एनपीएस की, तो जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट, हमारी केंद्र सरकार है, वो एनपीएस को लेकर आती है जनवरी 2004 से, ठीक है। 2004 से यहाँ पर ये नेशनल पेंशन सिस्टम आता है। इससे पहले मतलब आप कह सकते हो 2004 में ही ओपीएस वाला ओल्ड पेंशन स्कीम समाप्त हो गई थी। 2004 में उसको ख़त्म करके एनपीएस लेकर आए। क्लियर हुआ। अब ये जो एनपीएस सिस्टम है ये आर्म्ड फोर्सेस के लिए नहीं है, आप लोग को ध्यान रखना है। अब 2018-19 के अंदर क्या हुआ, इस पूरे एनपीएस सिस्टम को वापस से स्ट्रीमलाइन किया गया, इसको और ज़्यादा अट्रैक्टिव बना दिया गया। यूनियन कैबिनेट ने यहाँ पर काफ़ी सारे चेंजेस कर दिए इस स्कीम के अंदर में कि भाई जो सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं उनको काफ़ी सारे बेनिफिट्स हम लोग प्रोवाइड करवाएंगे जो कि इस स्कीम के अंडर में आ रहे होंगे। अब जो ये नेशनल पेंशन स्कीम है इसको लॉन्च किया गया था ताकि जो सरकार के ऊपर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी थी पेंशन लाइबिलिटीज़ की, वो यहाँ पर कम हो जाए। क्योंकि हो क्या रहा था, जो पहले वाली स्कीम थी ओपीएस वाली, उसके अंदर ना सरकार के ऊपर बहुत सारा बोझ आ रहा आ जा रहा था, बर्डन आ रहा था पेंशन को लेकर, और वो बर्डन को ख़त्म करने के लिए एनपीएस लेकर आया गया। वो बर्डन कैसा था मैं आप लोगों को समझाता हूँ और यहाँ पर क्या-क्या बातें बताई गई हैं। देखो यहाँ पर एक न्यूज़ रिपोर्ट के अकॉर्डिंग बताया गया कि देखो जो India का पेंशन डेट था वो अनकंट्रोल लेवल पर पहुँच चुका था, मतलब पेंशन को लेकर बहुत सारा डेट India के ऊपर था, ठीक है। India पेंशन को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान था। इनफैक्ट यहाँ पर ये चीज़ें सरकार कंट्रोल नहीं कर पा रही थी पेंशन को लेकर, क्योंकि पहले आपको पता होगा कैसा था सिस्टम पेंशन का। तो पहले यहाँ पर होता था कि लगभग एक व्यक्ति को पेंशन मिल रही थी, तो जैसे यहाँ पर आप कह सकते हो, सॉरी, उन्होंने जॉब किया, गवर्नमेंट जॉब किया, अब लास्ट में बिल्कुल लास्ट जो उनको सैलरी मिलती है, ठीक है, तो उसी का जो हाफ परसेंट, मान लो अस्सी हज़ार रुपये उनको लास्ट पे मिला बिल्कुल लास्ट में, ठीक है, तो जब रिटायरमेंट के टाइम पर, तो उसका फिफ्टी परसेंट चालीस हज़ार रुपये यहाँ पर उनको पेंशन मिला करता था, और वो जो चालीस हज़ार है वो ज़िंदगी भर पेंशन मिलता था। इनफैक्ट यहाँ पर अगर उन व्यक्ति की डेथ हो जाती है तो उनके स्पाउस को, ठीक है, अगर यहाँ पर हस्बैंड है तो उनकी वाइफ को, या फिर वाइफ की डेथ होती है तो हस्बैंड को, तो इस प्रकार से यहाँ पर उनको वो पेंशन, फिर जब किसी की डेथ हो जाती है तो यहाँ पर उनके स्पाउस को ये पेंशन मिलती रहती है। तो मतलब इससे क्या था, सरकार के ऊपर बर्डन काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका था। अब उस चीज़ को हटाकर एनपीएस सिस्टम लेकर आए, नेशनल पेंशन सिस्टम। अब नेशनल पेंशन स्कीम के अंदर चीज़ें थोड़ी सी अलग हैं, ठीक है, तो जिसी को लेकर क्या हो रहा है, डिमांड ये की जा रही है कि हमें पहले वाला सिस्टम चाहिए, हमें नया वाला सिस्टम नहीं चाहिए। बहुत सारे स्टेट्स के अंदर ये बवाल चल रहा है। क्लियर हुआ। अब यहाँ पे बात करते हैं एनपीएस के अंदर क्या-क्या होता है। तो इस पूरे नेशनल पेंशन स्कीम के अंदर मैं इसको एनपीएस ही बोलूँगा और पुरानी वाली को ओपीएस बोलूँगा, ध्यान में रखना है, ठीक है, बार बार बोलने में परेशानी हो रही है। तो <laughs> एनपीएस की बात करें तो एनपीएस क्या करता है, जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ हैं, गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को बोलता है आप डिसाइड करो कि आपको पैसा इन्वेस्ट करना है, ठीक है, या फिर आपको कंट्रीब्यूट करना है रेगुलर बेसिस पर पेंशन अकाउंट के अंदर अपने पूरे करियर के टाइम पर। जब रिटायरमेंट हो जाएगा तो उसमें से आप थोड़ा सा पैसा विड्रॉ कर सकते हो और फिर कुछ पैसा आप रख सकते हो आगे अपनी रेगुलर इनकम के बेसिस पर। तो मतलब पैसा आप लोग थोड़ा सा जमा करोगे, फिर उसके बाद वो पेंशन के तौर पर आपको आपकी जॉब के बाद वो मिलेगा। अब इस पूरे स्कीम को इंप्लीमेंट कौन करता है, तो एनपीएस को लागू करने के लिए एक बॉडी है जिसका नाम है पीएफआरडीए, मतलब कि pension fund regulatory and development authority. नाम से ही पता चल रहा है कि यहाँ पेंशन फंड को रेगुलेट और उसको डेवलप करने के लिए इस बॉडी को बनाया गया है। और साथ ही साथ जो नेशनल पेंशन स्कीम है इसी के अंदर एक नेशनल पेंशन सिस्टम ट्रस्ट आपको देखने को मिलेगा, जिसको अगेन ये बनाया गया है पीएफआरडीए के थ्रू, जो कि मैंने अभी आप लोगों को ऊपर बताया था। फिलहाल अभी एनपीएस के फीचर्स की अगर हम लोग बात करें तो ये ऑल सिटीज़न मॉडल है, सभी के लिए अवेलेबल है, ठीक है। एनपीएस के अंदर क्या है, सभी सिटीजन जो है एनपीएस के उनको अलाउ किया गया है जिनकी उम्र 18 से 70 साल की है कि वो एनपीएस को ज्वाइन कर सकते हैं। ये बेसिकली एक पार्टिसिपेटरी स्कीम है जहां पर जो एम्प्लॉयज़ हैं वो अपने पेंशन को कंट्रीब्यूट करते हैं, पेंशन कॉर्पस के अंदर अपनी सैलरी से कुछ पैसा देंगे जो कि पेंशन फंड में जमा होगा। फिर उसके बाद यहाँ पर जैसे जैसे आप कह सकते हो जॉब पूरी हो जाती है, रिटायरमेंट हो जाता है, तो वो जो पैसा है वो आप लोगों को मिल जाता है। क्लियर हुआ? ये चीज़ें हम लोग देख पाते हैं। उसका रिटायरमेंट के टाइम पर जो पैसा है ये विड्रॉ कैसे होता है, तो वो लोग विड्रॉ कर सकते हैं, साठ परसेंट तक पैसा एक बार में विड्रॉ कर लो, बाकी जो चालीस परसेंट का पैसा जिसको धीरे धीरे निकालोगे उसको विड्रॉ कर सकते हो। लेकिन जो साठ परसेंट का पैसा होगा स्टार्टिंग में जो आप विड्रॉ करोगे वो टैक्स फ्री होगा, और जो चालीस परसेंट होगा उसके ऊपर थोड़ा बहुत टैक्स लगेगा। क्लियर हुआ? और ख़ास बात यह है कि हर एक इंडिविजुअल यानी कि इनफैक्ट प्राइवेट इंडिविजुअल भी यहाँ पर इस स्कीम के अंदर फ़ायदे ले सकता है, वो भी यहाँ पर पैसा इन्वेस्ट कर सकता है। अब ये तो हो गया एनपीएस। अब बात करते हैं ओपीएस के बारे में, ओल्ड पेंशन स्कीम के बारे में। अब जो ओल्ड पेंशन स्कीम थी ये लाइफ लॉन्ग इनकम थी, ठीक है। पोस्ट रिटायरमेंट के बाद में आपने जॉब की, रिटायरमेंट हुआ, भाई ज़िंदगी भर के लिए आपको पैसा मिलेगा in the form of a pension, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे बोला गया जैसे किसी ने लास्ट ड्रॉन सैलरी, मतलब मैंने जैसा आपको बताया आखिरी सैलरी जो मिली है उसका पचास प्रतिशत यहाँ पर वो पैसा इस पेंशन के अंडर में मिलता है। अब इसका जो खर्चा है वो सरकार उठाती है, सरकार यहाँ पर सारा पैसा देती है पेंशन का। इस स्कीम को डिसकंटिन्यू कर दिया गया था, मतलब इसको आगे बढ़ाया नहीं गया, दो हज़ार चार से यहाँ पर ये स्कीम वहीं पे समाप्त हो गई। अब बात करें इसमें दिक्कत क्या आ रही थी, इकॉनमिस्ट का कहना यह था, बहुत मतलब सिंपल सी दिक्कत थी, वो ये थी कि भाई एक लॉन्ग लाइफ स्पैन का ये स्कीम है जहाँ पर ज़िंदगी भर पैसा चुकाना है, और कोई भी एम्प्लॉय है जिसकी रिटायरमेंट हो रहा है साठ साल में, अब रिटायरमेंट के बाद भी उसकी जो बीस साल की उम्र है तो लगभग आप कह सकते हो कि अस्सी साल का ये लाइफ स्पैन देखने को मिलेगा। और उसके बाद भी यहाँ पर यह होता है कि लगभग अगर उस व्यक्ति की डेथ होती है तो उसके स्पाउस को वो पैसा मिल जाता है। तो इस प्रकार से चीज़ें यहाँ पर नज़र आती हैं। तो इसकी वजह से एक मैसिव, एक बहुत बड़ा पेंशन का बर्डन सरकार के ऊपर, यूनियन और स्टेट गवर्नमेंट्स के ऊपर पड़ रहा था, जिसकी वजह से यहाँ पर इसको डिसकंटिन्यू किया गया और उसके बाद यहाँ पर वो वाला स्कीम का सिस्टम ख़त्म किया। और अब आप लोगों को पता होगा कुछ डायरेक्टली अमाउंट वगैरह मिल जाता है रिटायरमेंट के बाद में। क्लियर हुआ? तो ये यहाँ पर मुद्दा रहा। तो अभी बातचीत चल रही है ओल्ड पेंशन स्कीम को रीस्टोर करने की, वापस से लाने की। आगे बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ।
नाउ नेक्स्ट आपको पता होगा आज संडे है, संडे में एडिटोरियल्स वैसे भी नहीं आते हैं, लेकिन संडे में यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पेज आता है फ्रीक्वेंट आस्क क्वेश्चंस का और साथ ही साथ साइंस एंड टेक का। तो साइंस एंड टेक पर आर्टिकल्स हैं, दो चार आर्टिकल यहाँ पर कोविड नाइन्टीन को लेकर हैं। एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल, एक लौता आर्टिकल है साइंस एंड टेक पर, वो ये है, ज़बरदस्त है। जीएस पेपर टू हेल्थ से यहाँ पर इसको रिलेट कर पाओगे। काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पर ऑथर के थ्रू लिखी गई हैं। आयरन डेफिशिएंसी को लेकर, मिलेट्स को लेकर ही किस प्रकार से हम लोग आयरन डेफिशिएंसी को कम कर सकते हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग सी इन्फॉर्मेशन है। फोर्टिफिकेशन के बारे में बताया गया है, तो इसको हम लोग डिस्कस करेंगे। इससे पहले मैं आप लोगों के साथ ये भी दिखा देता हूँ। उसके बाद यहाँ हमारे पास फ्रीक्वेंट आस्क क्वेश्चन का आता है। यहाँ पे बात की गई है स्पेक्ट्रम को लेकर, आपको पता होगा एक बवाल चल रहा है, ठीक है, और वो बवाल क्या है मैं आपको समझाऊंगा, काफ़ी सिंपल शब्दों में आप लोगों को बताने की कोशिश करूंगा। उसके बाद श्रीलंका के मतलब क्राइसिस के बारे में चर्चा की जा रही है कि श्रीलंका अपना जो भी है उधारी है वो कैसे चुकाएगा, कैसे इस डेट क्राइसिस से यहाँ पर बाहर निकल कर आएगा, वो इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दी गई है। फिर उसके बाद एक आर्टिकल नीचे है, why is India look to boost wheat export के बारे में चर्चा की गई है कि यहाँ पर India यहाँ पर क्यों एक तरीके से देख रहा है कि हम लोग अपने वीट के एक्सपोर्ट को इंक्रीज़ करें। तो काफ़ी अच्छे अच्छे आर्टिकल्स आज पब्लिश हुए हुए हैं, मतलब मेंस के पर्सपेक्टिव से भी और प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से भी। तो अभी हम लोग इस साइंस एंड टेक के आर्टिकल को थोड़ी देर में कवर करेंगे, अच्छे से डिटेलिंग में कवर करेंगे। उससे पहले हम लोग कुछ इन आर्टिकल्स को देखते हैं, क्योंकि इनको हमने ऑलरेडी पढ़ रखा है, तो जल्दी जल्दी इन आर्टिकल को ख़त्म करेंगे, फिर उसके बाद अच्छे से उस वाले आर्टिकल को कवर करेंगे। यहाँ पे एक आर्टिकल है, why is India looking to boost wheat export, ठीक है। अब भारत यहाँ पर एक्सपोर्ट को बूस्ट करने में क्यों लगा पड़ा है, ये आप सभी लोगों को भी पता है। सिंपल सा इसका आंसर है, वो है रशिया यूक्रेन का वॉर। रशिया यूक्रेन के वॉर में क्या हो रहा है कि देखो, रशिया यूक्रेन दोनों ऐसी कंट्री हैं जो कि दुनिया का एक बहुत अच्छा प्रोडक्शन करती हैं वीट का, मतलब एक बहुत अच्छा नंबर यहाँ पर आप कह सकते हो ये दोनों कंट्रीज़ होल्ड करके रखती हैं। बहुत सारा जो गेहूँ है वो इंटरनेशनल मार्केट के अंदर ये दोनों कंट्रीज़ एक्सपोर्ट करती हैं। तो इसी वजह से क्या है, अब वो जो एक्सपोर्ट है वो बंद हो चुका है। इन दोनों कंट्रीज़ के साथ में कोई भी ऐसा आप कह सकते हो जब ये रिलेशन ख़राब हुए हैं, वॉर वगैरह चल रहा है, तो इसकी वजह से व्यापार प्रॉपर हो नहीं पा रहा है, इंटरनेशनल मार्केट में वीट एक्सपोर्ट नहीं हो पा रहा है। तो इसकी वजह से भारत के पास अपॉर्चुनिटी है कि हम लोग अपने वीट को एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो इसी वजह से हम लोग फोकस भी कर रहे हैं कि हम लोग अपने जो एक्सपोर्ट है खासकर वीट का, उसको हम लोग बढ़ा दें। आपको मैं थोड़ा डिटेल में लेकर चलता हूँ। अभी हमने सिर्फ और सिर्फ एक ओवरव्यू देखा है, बाकी आपको साउंड थोड़ी सी बदली बदली लग रही होगी। मेरा यार थ्रोट जो है फिर से बदल गया है, थ्रोट मेरा काफ़ी परेशान करता है, ठीक है। अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है मेरे थ्रोट के साथ, मतलब अचानक से इसकी आवाज़ बदल जाती है, फिर पेन भी होता है। तो कोई बात नहीं, आज तो फ़िलहाल यहाँ पर इतना पेन नहीं है, तो आराम से यहाँ पर वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। बाकी आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना यार, मुझे अचानक से भी याद आ गया, ठीक है। हमारा टारगेट रहता है हमेशा से फाइव के प्लस लाइक्स का, तो आज भी आप लोगों को पाँच हज़ार से ज़्यादा लाइक्स इस पर्टिकुलर वीडियो के ऊपर पहुंचाने हैं। काफ़ी सारे आपको नोट्स वगैरह सब कुछ लिंक करके प्रोवाइड करवा दिया जाता है।
तो यहाँ पे पहले हम समझते हैं कॉन्टेक्स्ट। कॉन्टेक्स्ट यह है कि रशिया यूक्रेन की जब हम लोग बात करते हैं, जो दुनिया भर का वीट एक्सपोर्ट है, दुनिया भर के वीट एक्सपोर्ट का 25% यहाँ पर एक्सपोर्ट रशिया और यूक्रेन दोनों होल्ड करते हैं। अब क्या हुआ, रशिया इन्वेड कर रहा है यूक्रेन को, उसके बाद रशिया के ऊपर काफ़ी सारे वेस्टर्न सैंक्शंस लग चुके हैं। यूएसए ने, यूरोपियन यूनियन कंट्रीज़ ने काफ़ी सारे सैंक्शंस रशिया के ऊपर लगा दिए हैं। इसकी वजह से अब ये दोनों कंट्री वीट की सप्लाई नहीं कर पा रही हैं और वीट जो है इंटरनेशनल मार्केट में नहीं आ पा रहा है और ये दोनों कंट्रीज़ का जो एक्सपोर्ट है वीट का वो पूरी तरह से ठप हो चुका है। अब इसमें भारत के पास अपॉर्चुनिटी निकल कर आती है कि भाई हम लोग यहाँ पर काम कर सकते हैं, हम लोग यहाँ पर इस गेहूँ को बेच सकते हैं दूसरी दूसरी कंट्रीज़ में। तो India यहाँ पर अब देख रहा है ग्लोबल वीट बास्केट के ऊपर। सबसे पहली चीज़ अगर हम लोग बात करें भारत की, तो भारत भी लार्जेस्ट वीट प्रोड्यूसर है चाइना के बाद में। तो चाइना हमसे ऊपर है, चाइना के बाद में हम लोग यहाँ पर एक सबसे बड़े वीट प्रोड्यूसर हैं जो कि काफ़ी सारा गेहूँ को हम लोग प्रोड्यूस करते हैं। और अब की बार खास बात यह है कि आपको पता होगा, हम लोग पहले से भी पढ़ते हुए आ रहे हैं कि अब की बार एक अच्छा सा मानसून सीज़न देखने को मिल रहा है, तो हार्वेस्टिंग सीज़न हमारा काफ़ी अच्छा जाने वाला है। तो इसकी वजह से एक्सपेक्टेड है, मतलब कि अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि भाई अब की बार की जो फसल है उसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी होने वाली है। बट जब हम लोग बात करें वीट एक्सपोर्ट की, तो दुनिया भर में वीट को लेकर क्या सिनेरियो है इसको डिस्कस करते हैं। देखो, रशिया और यूक्रेन दोनों ही ने मिलकर लगभग 2017 से लेकर 2021 के बीच में पता है कितना एक्सपोर्ट किया, तो रशिया यूक्रेन ने मिलकर 183 मिलियन टन्स, रशिया ने 183 मिलियन टन और यूक्रेन ने 91 मिलियन टन वीट को एक्सपोर्ट किया है 2017 से लेकर 2021 के बीच में। तो आप लोग देख सकते हो कि एक्सपोर्ट के मामले में दोनों कंट्रीज़ कितना आगे हैं। अब इन दोनों कंट्रीज़ से जब हम लोग भारत को कंपेयर करते हैं तो भारत का एक्सपोर्ट कहीं ना कहीं सिर्फ और सिर्फ 12.6 मिलियन टन्स का देखने को मिलता है इसी पर्टिकुलर पीरियड के अंदर, जबकि रशिया का 183 मिलियन टन्स और यूक्रेन का 91 मिलियन टन्स। तो आप देख पाओगे कि हाँ, भारत एक्सपोर्ट के मामले में काफ़ी पीछे है आज के टाइम पर इन टर्म्स ऑफ वीट। अब एक्सपोर्ट के मामले में पीछे इसलिए भी है क्योंकि हम लोग इतना प्रोडक्शन करने के बाद भी हमारा कंजम्पशन रेट ज़्यादा है। ऑब्वियसली बात है, पॉपुलेशन ज़्यादा है तो हमारा कंजम्पशन ज़्यादा हो जाता है, इस वजह से एक्सपोर्ट के लिए थोड़ा सा कम ही बचता है। देन उसके बाद अभी हम लोग एक्सपोर्टर में बात करें तो एक्सपोर्टर में रशिया और यूक्रेन काफ़ी अच्छा स्टैंड अपना देख रहे हैं, ठीक है, मतलब उनका स्टैंड है काफ़ी अच्छा। उसके बाद पांच और दूसरी कंट्रीज़ आपको देखने को मिलती है एक्सपोर्ट के मामले में। पहला यूरोपियन यूनियन जो कि 157 मिलियन टन्स यहाँ पर एक्सपोर्ट करे आए उसी पीरियड के अंदर। फिर उसके बाद यूएस है, देन कनाडा है, देन ऑस्ट्रेलिया है। इन्होंने कितना कितना मिलियन टन एक्सपोर्ट किया है वो यहाँ पर बताया गया, जो कि याद रखने की जरूरत नहीं है, बस ये ध्यान रख सकते हो। हाँ, ये यूएस, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और यूरोपियन यूनियन है। किसके बाद? रशिया यूक्रेन के बाद, जिन्होंने खूब दबाकर एक्सपोर्ट किया वीट का। अब बात करें India की, तो India के अंदर भी सेकंड हाईएस्ट वीट सप्लाई होती है। भारत प्रोडक्शन करता है, हमारा जो आप देख पाओगे स्टॉक वगैरह बहुत ज़्यादा है। इनफैक्ट इसी पीरियड के अंदर हमने खूब सारा गेहूँ प्रोड्यूस किया है इन सबसे ज़्यादा, लेकिन दिक्कत यह है हमने इसमें से एक्सपोर्ट 2% ही किया है, बाकी सारा हमने अपने डोमेस्टिक कंजम्पशन के लिए यूज़ किया, ठीक है। 2% एक्सपोर्ट किया, 80% हम लोगों ने डोमेस्टिक कंजम्पशन किया, बाकी जो बचा था उसको हमने स्टोर करके रखा, क्योंकि हमें स्टोर करके भी रखना होता है कुछ, ठीक है। ये क्लियर हुआ? तो ये यहाँ पर मुद्दा होता है।
अब बात करते हैं इस वॉर का क्या इंपैक्ट पड़ रहा है। वॉर का इम्पैक्ट इस तरह से पड़ रहा है कि बहुत सारी जो कंट्रीज़ हैं अफ्रीका के अंदर, अफ्रीका में आपको बहुत सारी कंट्रीज़ देखने को मिलेंगी। ऊपर की कंट्री देखोगे मोरक्को, अल्जीरिया, लीबिया, इजिप्ट, फिर उसके नीचे की आती हैं western Sahara, Mauritania, Mali, Niger, Chad, Sudan, उसके नीचे आती है आइवरी कोस्ट, नाइजीरिया, ठीक है, साउथ सूडान, इथियोपिया, सोमालिया, ठीक है, दो चार नाम याद हैं, दो चार नाम इसमें बीच में स्किप भी हो चुके हैं, चलो जितने भी नाम याद हैं ये सारी वैसे अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं, ठीक है। तो ये जो बहुत सारी कंट्रीज़ हैं अफ्रीका के अंदर, वेस्ट एशिया के अंदर आपको देखने को मिल जाएंगी, साउथ ईस्ट एशिया के अंदर देखने को मिल जाएंगी। तो इन इन पर्टिकुलर रीजन के अंदर जो भी देश हैं वो सब बहुत बुरी तरह से डिपेंडेंट हैं रशिया और यूक्रेन के ऊपर। मतलब एक ज़माने से रशिया यूक्रेन से लोग गेहूं खरीद रहे थे, लेकिन अब क्या हुआ, अब वॉर चल रहा है तो अब वो गेहूं इनके पास नहीं आ पा रहा है, गेहूं की सप्लाई हो नहीं पा रही है। इनफैक्ट अब बात की जा रही है इजिप्ट की। अब इजिप्ट की बात करते हो तो इजिप्ट के आसपास कौन कौन सी कंट्रीज़ देखने को मिलती है आपको पता होगा, हमने काफ़ी बार इजिप्ट के बारे में पढ़ा है तो रटा रखा है। इजिप्ट के पास में लीबिया है, उसके नीचे फिर सूडान है, है ना, उसके बराबर में जॉर्डन है, आपको देखने को मिल जाएगा। और मतलब आप वहीं पे आपको स्वेज़ कैनाल भी देखने को मिलता है, याद होगा, ठीक है, स्वेज़ कैनाल पढ़ा है ना, उसके बाद ही यहाँ पर आपको इजिप्ट के बारे में काफ़ी बार पढ़ा है। इजिप्ट के ऊपर आपको मेडिटेरेनियन सी देखने को मिल जाता है, है ना, जो रेड सी के थ्रू रास्ता वो निकलता है, तो इजिप्ट के बारे में ध्यान रख सकते हो। अब उसके बाद क्या है, आ, हम लोग बात करें इजिप्ट की, तो इजिप्ट एक बिगेस्ट इंपोर्टर है वीट का, सबसे ज़्यादा इंपोर्ट करता है। मतलब दुनिया में आपसे कोई क्वेश्चन पूछा जाए कि दुनिया में ऐसी कौन सी कंट्री है जो कि सबसे ज़्यादा गेहूँ खरीदती है, वो इजिप्ट है, ठीक है। लगभग जो इनका 93% की जो भी ज़रूरत है वो सब यहाँ पर ये परचेज़ करता है। मतलब आप कह सकते हो बहुत बुरी तरह से ये भी डिपेंडेंट है और ख़ासकर एक सबसे बड़ा इम्पोर्ट जो है ये लोग करते हैं किससे, रशिया से। तो रशिया यूक्रेन से इजिप्ट भी बहुत सारा गेहूं को परचेज़ करता है। उसके बाद इजिप्ट के बाद इंडोनेशिया आता है सेकंड लार्जेस्ट इंपोर्टर, जो भी मतलब आप कह सकते हो 30% तक इसकी भी डिपेंडेंसी बैठी हुई है इन दोनों कंट्रीज़ के ऊपर। अब इजिप्ट और इंडोनेशिया के बाद में कुछ और अफ्रीकन नेशंस आते हैं, जैसे कि सूडान आ गया, ये 60% तक डिपेंडेंट है रशिया यूक्रेन के ऊपर। देन उसके बाद तांजानिया हो गया, Libya, Tunisia. West Asian countries के अंदर बात करें तो इसमें लेबनान, येमेन, यूएई हो गया, ये सब डिपेंडेंट हैं रशिया और यूक्रेन के ऊपर, यहीं से गेहूं परचेज करते थे। अब वॉर हुआ तो गेहूं की सप्लाई बंद हो गई। अब India को यहाँ पर दिख रहा है एक अच्छा मार्केट, India के पास आती है एक अच्छी अपॉर्चुनिटी, तभी India फोकस कर रहा है हम लोग क्या कर सकते हैं, वीट एक्सपोर्ट को बढ़ा सकते हैं, ये यहाँ पर मुद्दा है। तो India फोकस ये कर रहा है कि हम लोग गेहूं को एक्सपोर्ट करेंगे, किस किस को, इजिप्ट को। और कल आपको मैंने एक आर्टिकल पढ़ाया था कि इजिप्ट ने या बोल दिया है कि हमसे गेहूं परचेज करेगा, इजिप्ट तैयार हो चुका है, और जबकि इजिप्ट दुनिया का एक सबसे बड़ा इंपोर्टर है गेहूं का। क्लियर हुआ। अब India यहाँ पर एक्सपोर्ट करेगा इजिप्ट को, टर्की को, Nigeria, Algeria, West Asia, Indonesia, Vietnam, Sri Lanka, Bangladesh, Thailand, Philippines, Morocco, Tanzania.
इन सब कंट्रीज़ को हम लोग एक्सपोर्ट करने वाले हैं। लेकिन एक क्वेश्चन यहाँ पर आता है, देखो एक्सपोर्ट करने में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स यानी हर्डल्स देखने को मिल सकती हैं। वो हर्डल्स क्या है? वो हर्डल्स आएगी डब्ल्यूटीओ के अंदर, क्योंकि बहुत सारी डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं। डेवलप्ड बोले तो यहाँ पर अमेरिका वगैरह कंट्रीज़ जैसी ये सारी डेवलप्ड नेशन है, यूरोपियन यूनियन सारी डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं। ये यहाँ पर भारत के इस काम के अंदर काफ़ी सारी टांग अड़ा सकती हैं। कैसे ये होगा? देखो पहले भी हो चुका है, जब भारत एक्सपोर्ट करता है बहुत सस्ते दाम में हम लोग एक्सपोर्ट करेंगे। अब सस्ते दाम में जब एक्सपोर्ट करते हैं, क्योंकि हम लोग फार्मर्स वगैरह को एमएसपी और भी बहुत सारे बेनिफिट्स फार्मर्स को प्रोवाइड करवा दिए जाते हैं, उसके बेसिस पर एक सस्ता एक्सपोर्ट हो जाता है। जो दो दूसरी कंट्री है, दूसरे कंट्री से कौन क्यों खरीदेगा, ठीक है। अब उतने ही दाम में अमेरिका अगर यहाँ पर बेच रहा है, ठीक है, उससे ज़्यादा दाम में, भारत से ज़्यादा दाम में अमेरिका बेच रहा है, तो फिर कोई कंट्री उससे क्यों खरीदेगी, India से परचेज़ करेगी। तो अमेरिका क्या करेगा, वो डब्ल्यूटीओ के अंदर है, that is World Trade Organization, WTO जो कि पूरे के पूरे व्यापार को देखता है हमारे दुनिया भर का। अब उसको रेगुलेट करने का काम करता है, एक फेयर तरीके से व्यापार हो उसके ऊपर फोकस करता है। तो वो यहाँ पे अपील करेगी, देखो भारत इस प्रकार से एमएसपी वगैरह दे रहा है और ऐसे सपोर्ट कर रहा है और सस्ते दाम में यहाँ पर एक्सपोर्ट कर रहा है गेहूँ को। तो यहाँ पर डब्ल्यूटीओ बीच में आ सकता है और डब्ल्यूटीओ यहाँ पर इसके ऊपर रोक लगा सकता है, इसके ऊपर काफ़ी सारी अच्छी तरीके से रेगुलेशन कर सकता है। ये सारी बातें हम लोग देख सकते हैं। तो सबसे बड़ा हर्डल, सबसे बड़ा परेशानी यही, परेशानी हमारे लिए यही है कि डब्ल्यूटीओ के अंदर ये कंट्रीज़ कहीं ना कहीं अपील कर सकती हैं अगेंस्ट द India. क्लियर हुआ? तो ये चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगी। तो I hope आपको काफ़ी अच्छे से आर्टिकल कवर हो चुका है, एक एक बात बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी है आखिरकार दुनिया भर में गेहूं को लेकर इतना बवाल मचा हुआ है, क्यों मचा हुआ है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट को लेकर क्या सिनेरियो देखने को मिल रहा है। अब साइंस एंड टेक वाले आर्टिकल पर आते हैं तो एक आर्टिकल आपको ये देखने को मिलता है, बात की गई है a better millet for potential iron deficiency. देखो मैं आपको पहले एक ओवरव्यू देता हूँ, फिर आर्टिकल की डिटेलिंग में लेकर चलूँगा। होता क्या है, आज के टाइम पर बहुत सारे लोगों के अंदर आयरन डिफिशियंसी देखने को मिलती है, आयरन की कमी देखने को मिलती है, उसकी वजह से बहुत सारी बीमारियां से यहाँ पर सफ़र करना पड़ जाता है, प्रॉपर बॉडी के अंदर न्यूट्रिशन नहीं होता, क्योंकि आयरन भी यहाँ पर एक मेजर पार्ट है जो कि हम लोग को चाहिए डेली बेसिस पर, हमारी रिक्वायरमेंट है कुछ आयरन की। और आयरन की कमी की वजह से ही आपको पता होगा बहुत सारी जो वेमेंस है आज के टाइम पर हमारे देश में हर दूसरी वेमेन एनीमिया से सफ़र कर रही है, उसके बॉडी के अंदर ब्लड बहुत ज़्यादा कम है। तो ये सिनेरियो आज के टाइम पर कंट्री के अंदर देखने को मिल जाता है। तो इसी चीज़ को हम लोग इंप्रूव कर सकते हैं और बहुत ही सिंपल तरीके से, इसमें कुछ ज़्यादा करना नहीं है, वो है मिलेट्स को ऐड कर देना, ठीक है। जो भी हमारा बाजरा है, ठीक है, रागी है, उसको हम लोग ऐड कर सकते हैं इसके अंदर, ये यहाँ पर ऑथर बोलते हैं। लेकिन इसके ऊपर भी आपको फोकस करना होगा, एक क्वालिटी मिलेट को यहाँ पर फोकस करना होगा, अदरवाइज़ यहाँ पर मिलेट की वैरायटीज़ अलग-अलग हैं, कुछ ऐसी हैं जिनके अंदर आप कह सकते हो फाइटेट ज़्यादा है, ठीक है, जिसकी वजह से यहाँ पर अगेन वही प्रॉब्लम बनी रहेंगी। तो मैं आपको समझाता हूँ आखिरकार ऑथर ने क्या बोला। सबसे पहले कवर करते हैं, बोला गया क्या जो आयरन डेफिशिएंसी है ये यूनिवर्सल प्रॉब्लम है या India के अंदर आपको देखने को मिलेगी, या फिर दूसरा क्वेश्चन उठाया जाता है is it due to dietary iron deficiency, मतलब आपके डाइट के अंदर आयरन कम है तो इसी की वजह से बॉडी के अंदर डेफिशिएंसी कम है, डेफिशिएंसी देखने को मिल रही है क्या, डेफिशिएंसी मतलब कमी। तो यहाँ पे बोला गया तो इसमें क्या हो सकता है, क्या डाइट की वजह से कमी है बॉडी के अंदर या क्या कारण हो सकता है, तो इसको हम समझते हैं।
यहाँ पे बोला गया अगर हम लोग इंडियन वेजिटेरियन डाइट को देखें तो इसके अंदर लगभग 8.5 mg आयरन आपको देखने को मिलेगा, 1000 किलो कैलोरी एनर्जीज आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं, ठीक है। तो अगर विमेन इतना ईट कर रही हैं रेगुलर बेसिस पर, यहाँ पर अगर ईट कर रही हैं तो यहाँ पर आप कह सकते हो कि बिल्कुल सही है। आ, लेकिन यहाँ पर क्या है, बोला गया एक इंटेक जो होना चाहिए वो होना चाहिए लगभग यहाँ पर 15 एम जी का, 15 एम जी पर डे के हिसाब से यहाँ पर अगर डेली आयरन अगर ले रहा है बॉडी के अंदर तो वो यहाँ पर एक सबसे बेस्ट यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपके बॉडी की रिक्वायरमेंट इतनी है। तो विमेन के अंदर ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है आयरन की as compare to the man. जो एडल्ट वुमेन है, इन जो एडल्ट मैन होते हैं इनके अंदर रिक्वायरमेंट थोड़ी सी कम होती है, ऐसा यहाँ पे बताया गया। तो विमेन के अंदर आयरन की रिक्वायरमेंट आपको थोड़ी सी ज़्यादा देखने को मिलेगी। अब होता क्या है, डाइटरी आयरन डेफिशिएंसी यहाँ पर एक बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। मतलब लोग कह रहे हैं कि खाने के अंदर आपके आयरन नहीं है, इसी वजह से बॉडी के अंदर आयरन की कमी हो चुकी है, तो ये एक मेजर प्रॉब्लम नहीं है। मेजर प्रॉब्लम है आप खाना किस प्रकार का ले रहे हो, ठीक है, ये यहाँ पर मेजर प्रॉब्लम है। मतलब कि क्या है ना प्रॉब्लम, मैं आपको समझाता हूँ एक सिंपल शब्दों में। देखो हो क्या रहा है, इस डेफिशिएंसी की वजह से एनीमिया देखने को मिल रहा है। अब एनीमिया देखने को मिल रहा है, ये बताया गया कि भाई एनीमिया के अंदर क्या हो रहा है, ब्लड की कमी काफ़ी सारी देखने को मिली, काफ़ी सारी वुमेन यहाँ पर आयरन डेफिशिएंसी से सफ़र कर रही हैं। लेकिन आप दूसरी तरफ ये भी देखोगे कि भाई डाइट के अंदर आयरन को ऐड करने से, ठीक है, ऑब्वियस सी बात है आयरन की कमी पूरी होगी, लेकिन आपको ये भी देखना होगा कि आयरन के अलावा भी बॉडी को और भी बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत है। विटामिन बी ट्वेल्व, फोलेट हो गया, प्रोटीन हो गया, तो प्रोटीन की ज़रूरत है। ये इंपॉर्टेंट यहाँ पर आप कह सकते हो विटामिन है जिसकी आवश्यकता हमारी बॉडी को डेली बेसिस पर। तो केवल आयरन के ऊपर फोकस करना ही नहीं है, यहाँ पर आपको इन छोटी चीज़ों के ऊपर भी फोकस करना पड़ेगा, तभी आप लोग यहाँ पर चीज़ों को थोड़ा अच्छे से रिजॉल्व कर पाओगे। ये यहाँ पर मेंशन किया गया। और फिर उसके बाद बताया गया बॉडी के अंदर जब आयरन डेफिशिएंसी होती है, आयरन की कमी होती है, तो यहाँ पर बेसिकली आयरन डेफिशिएंट डाइट की वजह से कमी होती है कि आपने जो डाइट ली है, आपने जो खाया है उसके अंदर आयरन की कमी है, ठीक है। ऐसा नहीं है आप लोग कम खा रहे हो या ये चीज़ें खा रहे हो, नहीं, आपने जो खाया है उसके अंदर आयरन की कमी है और इसको सुधारा जा सकता है, ठीक है। सबसे पहली चीज़ आप लोग देख पाओगे आपने क्या खाया है इसके ऊपर देखो। साथ ही साथ अगर आपने ऐसा फूड खाया है जिसके अंदर आयरन है, तो मतलब बहुत से लोग ऐसा फूड खा रहे हैं, अच्छा मिलेट्स वगैरह खा रहे हैं जिसके अंदर आयरन है, लेकिन उनके अंदर भी आयरन की कमी है, ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि उन लोगों का जो आयरन एब्जॉर्प्शन रेट है वो बहुत कम है। मतलब कि ऐसा अच्छा खाना खा रहे हैं, डेफि-, मतलब ऑथर का यही कहना है कि बहुत से लोग अच्छा डाइट ले रहे हैं, ठीक है, मतलब डाइट मिल जाता है उसके अंदर आयरन वगैरह है, तब भी आयरन की कमी क्यों देखने को मिलेगी? इसलिए देखने को मिलेगी क्योंकि वो जो आयरन है वो बॉडी के अंदर एब्जॉर्ब नहीं हो पा रहा है, बॉडी उसको, उस आयरन को यहाँ पर अपने मतलब आप कह सकते हो बॉडी एब्जॉर्ब नहीं कर पा रही है। बॉडी एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगी तो ऑब्वियस सी बात है आप जब खा रहे हो तो कोई क्या कोई फ़ायदा नहीं है उसका, ठीक है। तो एब्जॉर्प्शन भी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब बोला गया एब्जॉर्प्शन क्यों नहीं होता है, तो ये यहाँ पर मेजर रीज़न है। देखो आयरन की अगर हम लोग बात करें तो आयरन यहाँ पर बहुत सारी कंडीशन में देख पाते हो कि एब्जॉर्ब प्रॉपर नहीं हो पाता, उसके पीछे का रीज़न है एक सब्सटेंस जिसको हम लोग बोलते हैं फाइटेट, ठीक है। अब फाइटेट जो है बहुत सारी सीरियल ग्रेन्स के अंदर आपको देखने को मिल जाता है, बहुत सारी चीज़ों के अंदर, बहुत सारे मिलेट ग्रेन्स के अंदर आपको ये फाइटेट देखने को मिलेगा।
अब क्या है, ये फाइटेट अगर किसी भी खाने के अंदर, डाइट के अंदर अगर ज़्यादा है तो ऑब्वियस ही बात है जो आयरन का एब्जॉर्प्शन है वो कम होगा, ठीक है। आप कोई से भी डाइट लो लो अगर फाइटेट ज़्यादा है तो एब्जॉर्प्शन रेट कम होगा, ये यहाँ पर बोला गया। तो आपको किस चीज़ के ऊपर ध्यान देना होगा, ध्यान उस चीज़ के ऊपर देना होगा जिसके अंदर फाइटेट कम हो। फाइटेट या फिर फाइटिक एसिड के नाम से जानते हैं, ये बेसिकली एक प्रिंसिपल स्टोरेज फॉर्म है फॉस्फोरस का। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें तो बेसिकली इसका मेजर फोकस क्या होता है, बायो अवेलेबिलिटी के ऊपर। ये बायो अवेलेबिलिटी को रिड्यूस कर देता है, वही एब्जॉर्प्शन रेट, मतलब कि बॉडी में आपने खाना खाया वो एब्जॉर्ब किस रेट से हो रहा है उस चीज़ को ये रिड्यूस कर देता है। आपने खाना खाया, बॉडी जब उस खाने का यूज़ ही नहीं कर पा रही है, एब्जॉर्ब नहीं कर पा रही है, तो उस खाने का कोई फ़ायदा होगा नहीं। क्लियर हुआ? तो I hope आप लोग समझ गए होंगे कि कमी कहाँ पर है। कमी यहाँ पर है कि बहुत सारे ऐसे यहाँ पर ग्रेन्स वगैरह हैं जिसके अंदर फाइटेट की संख्या आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी, जिसकी वजह से एब्जॉर्प्शन रेट कम हो जाता है। तो एक अच्छा डाइट लेने के बाद भी क्या हो रहा है, आयरन बॉडी के अंदर एब्जॉर्ब नहीं हो पा रहा है, इसकी वजह से आयरन की कमी देखने को मिल रही है। फिर उसके बाद बताया गया कुछ और चीज़ें भी हैं, कुछ और चीज़ें लोग अपनाते हैं जिसकी वजह से आयरन की कमी हो चुकी है। अगर मान लो अच्छा खाना खा रहे हैं, जो कि यहाँ पर मतलब चलो वो एक डाइट वगैरह अच्छी ले रहे हैं जिसके अंदर आयरन एब्जॉर्ब भी हो रहा है, लेकिन हो क्या रहा है, खाना खाने के बाद उन्होंने चाय पी ली या फिर खाना खाने के बाद उन्होंने पान खा लिया, तो इसकी वजह से मतलब मील्स के बाद अगर आप लोग चाय पी रहे हो या पान खा रहे हो तो इसकी वजह से भी आयरन का जो एब्जॉर्प्शन है वो ब्लॉक हो जाता है, वो आयरन बॉडी के अंदर एब्जॉर्ब नहीं हो पाता है, क्योंकि इन चीज़ों के अंदर कहीं ना कहीं आपको पॉलीफिनॉल देखने को मिल जाता है, ये बताया गया, जो कि आयरन को बाइंड कर लेगा टाइटली और आयरन आपके बॉडी के अंदर एब्जॉर्ब नहीं हो पाएगा। क्लियर हुआ? तो अब इस आयरन एब्जॉर्प्शन को बढ़ाने के लिए क्या कर सकते हैं? तो आयरन एब्जॉर्प्शन अगर बॉडी के अंदर ब्लॉक हो चुका है तो उसके लिए आप लोग फ्रूट्स खा सकते हो जिसके अंदर विटामिन सी हो, मतलब थोड़े खट्टे फ्रूट्स यहाँ पर खा सकते हो, जिसके बेसिस पर आयरन का जो एब्जॉर्प्शन है वो बढ़ सकता है, ये यहाँ पर बोला गया। और आपको अवॉइड करना होगा, अगर आप लोग खाने के बाद चाय पी रहे हो तो इस चीज़ को अवॉइड करो, अदरवाइज़ यहाँ पर जो आयरन इंटेक है बॉडी के अंदर, आप सॉरी आयरन का जो एब्जॉर्प्शन रेट है बॉडी के अंदर वो क्या काफ़ी कम हो जाएगा। क्लियर हुआ? तो ये चीज़ यहाँ पर बताई गई। तो यहाँ पर आयरन से भरा हुआ जो मिलेट है, जो आप लोग यहाँ पर खा रहे हो, जो आपको ग्रेन्स मिल रहे हैं आयरन से भरे हुए, तो वो मैटर नहीं करता। मैटर ये करता है कि उसका एब्जॉर्प्शन रेट क्या है, प्लस मैटर ये भी करता है कि उस मिलेट के अंदर फाइटेट सब्सटेंस आपको कितना देखने को मिलेगा। ये यहाँ पर बताया गया कि हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग इसी मिलेट को प्रमोट करो, ठीक है, आप लोग इन बाजरे वगैरह को जो है प्रमोट करो ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है, ताकि जो लोग हैं, बच्चे हैं, एडल्ट्स हैं, वो इसको कंज्यूम करें, क्योंकि ये जो हमारे पास फूड है, ये हमारी ताकत है बहुत पुरानी, ये एक एंशिएंट ग्रेन है। एंशिएंट आपको अनाज देखने को मिलेगा जो कि बहुत सारी तरीके से हम लोग की मदद कर सकता है। इनफैक्ट यहाँ पर इसके अंदर आपको आयरन तो देखने को मिलेगा, आयरन के अलावा भी बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर देखने को मिलती है। आयरन के अलावा कैल्शियम बहुत सारा देखने को मिलेगा, जिंक आपको बहुत देखने को मिलेगा, मैग्नीशियम बहुत है, पोटेशियम, डाइटरी फाइबर और साथ ही साथ इंपॉर्टेंट विटामिन जैसे कि यहाँ पर आप देख पाओगे थियामिन, राइबोफ्लेविन और फॉलिक एसिड, नियासिन, तो ये सारी चीज़ें भी आपको इस पर्टिकुलर ग्रेन के अंदर देखने को मिल जाती है। तो आपको प्रमोट करना होगा अनाज को, एक बहुत पुराना फूड है जो कि चीज़ों को सही कर सकता है, लोगों के अंदर न्यूट्रिशन को इंप्रूव कर सकता है, क्योंकि आपको पता होगा हमारे कंट्री के अंदर माल न्यूट्रिशन की कंडीशन भी बहुत ज़्यादा है। प्लस उसके बाद अगर मैं आप लोग को एक डेटा बताऊँ तो डेटा आपको ये देखने को मिलेगा, जो आयरन डेफिशिएंसी है वो भी यहाँ पर आप कह सकते हो कि आयरन डेफिशिएंसी की वजह से एनीमिया वगैरह भी होता है। प्लस जितने मैंने अभी आपको विटामिन के नाम बताया, विटामिन बी ट्वेल्व और इन सब चीज़ों की वजह से भी बॉडी के अंदर एनीमिया बढ़ जाता है। तो ये चीज़ें ठीक की जा सकती हैं जब आप लोग अपने डाइट के अंदर ये ग्रेन्स या मिलेट्स वगैरह ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे बोला गया अगर आप लोग डाइट के अंदर राइस वगैरह ले रहे हो, चावल वगैरह ले रहे हो, तो जस्ट क्या कर सकते हो, 100 ग्राम जो डेली आप राइस ले रहे हो, इंटेक ले रहे हो, उसको रिप्लेस कर दो, 100 ग्राम राइस को रिप्लेस कर दो रागी से, ठीक है। इससे क्या होगा, आपका आयरन कंटेंट बढ़ जाएगा, आयरन इंटेक बढ़ जाएगा 50% से, कैल्शियम बढ़ जाएगा 350% से। तो इतना तो कर सकते हो। आप क्या कर रहे हो, चावल की जगह रागी ले लो। इसके बेनिफिट्स भी आपको बहुत सारे देखने को मिलेंगे, लेकिन आपको फोकस करना होगा किस चीज़ के ऊपर कि उसका जो फाइटेट कंटेंट है ना, जो फाइटेट कंटेंट कम होना चाहिए। अगर उसके अंदर फाइटेट ज़्यादा है तो फिर वो एब्जॉर्ब, उसका आयरन जो है वो बॉडी के अंदर एब्जॉर्ब नहीं हो पाएगा। इसके ऊपर रिसर्च वगैरह चलते हैं, स्टडी चलती है, और स्टडी के बाद यहाँ पर बताया गया कि बिल्कुल ऐसा यहाँ पर स्टडीज़ के बाद प्रूवन है कि अगर आपने कुछ ऐसा रागी या फिर आपने बाजरा ऐसे कुछ चीज़ ली है जिसके अंदर फाइटेट कम है, लोअर फाइटेट है, तो वो आपको बेटर एब्जॉर्प्शन देगा आयरन का, बेटर तरीके से आयरन आपके बॉडी के अंदर एब्जॉर्ब हो पाएगा। अगर फाइटेट ज़्यादा है तो वो प्रॉपरली एब्जॉर्ब नहीं हो पाएगा। क्लियर हुआ? ये चीज़ आपको देखने को मिल जाएंगी। फिर उसका ऑथर ये भी बोलते हैं जो आयरन एब्जॉर्प्शन है ये आप लोग देख पाओगे, ये फाइटेट के ऊपर डिपेंड करता है, ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। देखो बार बार वही बात बोली गई है तो इसके ऊपर ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत नहीं है, हमें कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए बस, ठीक है। कॉन्सेप्ट के ऊपर फोकस करेंगे तो लंबे समय तक चीज़ें हमारे दिमाग में बैठी रहेंगी। उसके बाद ऑथर एक और चीज़ मेंशन करते हैं। ऑथर यहाँ पर मेंशन करते हैं कि हम लोग अगर बात करें कि आज के टाइम पर ज़्यादातर कैसे क्या किया जा रहा है, ज़्यादातर ये किया जा रहा है अगर लोगों के अंदर न्यूट्रिशन को बढ़ाना है, ठीक है, आयरन डेफिशिएंसी को कम करनी है, तो उसके लिए फोर्टिफिकेशन कर दो, है ना। फोर्टिफिकेशन मतलब कि आप खाने के अंदर एक्स्ट्रा यहाँ पर माइक्रोन्यूट्रिएंट्स को ऐड कर दो। तो फोर्टिफिकेशन भी यहाँ पर एक और नया टर्म है, इसको मैं आपको डिटेल से पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो साइंस एंड टेक के अंदर एक और इंपॉर्टेंट टर्म मिल चुका है फोर्टिफिकेशन, आगे हम लोग डिस्कस करेंगे, कुछ दिन पहले हमने कवर किया था। तो यहाँ पे बोला गया कि भाई जो सिंगल न्यूट्रिएंट आपको देखने को मिलता है, ठीक है, जो केमिकल आयरन फोर्टिफिकेशन आपको देखने को मिलता है, होता क्या है आज के टाइम पर खाने को और ज़्यादा न्यूट्रिशियस बनाने के लिए, जिसके अंदर मतलब काफ़ी सारे न्यूट्रिशन हो उसके अंदर फोर्टिफिकेशन कर दिया जाता है। लेकिन ऑथर ये बोलते हैं कि फोर्टिफिकेशन के काफ़ी सारे नुकसान भी हो जाते हैं, ठीक है। तो फोर्टिफिकेशन के आपको बेनिफिट्स मतलब कम देखने को मिलेंगे, डिसएडवांटेजेस ज़्यादा हो जाएंगे, तो ये यहाँ पे बोला गया। तो इसकी वजह से आप लोग यहाँ पर अच्छा मिलेट का यूज़ कर सकते हो जिसके अंदर फाइटेट कम हो, तो इसके बेसिस पर आपकी जो रिक्वायरमेंट है वो पूरी हो जाएगी और आयरन डेफिशिएंसी की जो प्रॉब्लम है वो भी यहाँ पर अच्छे से पूरी कर सकते हो। क्लियर हुआ? तो आयरन डेफिशिएंसी की प्रॉब्लम क्या है प्लस उसको कैसे रिजॉल्व किया जा सकता है वो यहाँ पर ऑथर ने मेंशन किया। अब मैं आपको एक और टर्म सिखाता हूँ, फोर्टिफिकेशन। आपको पता होगा एक आर्टिकल पिछले कुछ दिन पहले चर्चा में था फोर्टिफिकेशन ऑफ राइस के नाम से, चावल के अंदर फोर्टिफिकेशन करने के बारे में चर्चा की गई है। इस आर्टिकल को इंडियन एक्सप्रेस ने कवर किया था। तो आपके आप कह सकते हो आपके एक आर्टिकल के साथ साथ दो आर्टिकल कवर हो रहे हैं, दो टर्म्स आप लोग सीख रहे हो, दो इंपॉर्टेंट चीज़ आप लोग कवर हो रही हैं। तो मुद्दा क्या था, अभी रिसेंटली क्या हुआ है, जो cabinet committee on economic affairs है इन्होंने यहाँ पर अप्रूव कर दिया कि हम लोग जो फोर्टिफाइड राइस है इसको सभी स्टेट्स और यूनिट टेरिटरीज के अंदर सप्लाई करने वाले हैं 2024 तक। अब जो ये फोर्टिफाइड राइस यानी चावल दिया जाएगा अलग अलग स्टेट्स यूनियन टेरिटरीज के अंदर में, वो अलग अलग स्कीम के माध्यम से दिया जाएगा। एक पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन स्कीम है, पीडीएस सिस्टम, उसके बाद नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट हो गया, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विस हो गया, प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण पीएम पोषण हो गया। तो ये अलग अलग स्कीम है जिसके माध्यम से बच्चों को या फिर लोगों को यहाँ पे एक फोर्टिफाइड राइस प्रोवाइड करवाने के बारे में चर्चा की जा रही है। अलग अलग फेस में स्कीम चलेगी, इसको फोकस करने की ज़रूरत नहीं है। आप डायरेक्टली टॉपिक पर आते हैं, समझते हैं आखिरकार ये फोर्टिफिकेशन होता क्या है। देखो, फोर्टिफिकेशन बहुत सिंपल है समझने के लिए। जो एफ एस एस आई है, मतलब कि food safety and standards authority of India, इन्होंने समझाया कि फोर्टिफिकेशन क्या होता है। फोर्टिफिकेशन का मतलब है कि जैसे मान लो कोई फूड है, मान लो चावल है, अब चावल के अंदर क्या करेंगे हम लोग, न्यूट्रिएंट्स को बढ़ा देंगे। अब ऐसे कैसे ज़बरदस्ती बढ़ाया जा सकता है? बिल्कुल बढ़ाया जा सकता है। वो कैसे बढ़ाते हैं आगे मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले एक चीज़ और समझो। हमारे कंट्री में माल न्यूट्रिशन, मैंने आपको बताया कुपोषण बहुत ज़्यादा है, है ना। तो उसको रोकने के लिए सरकार ने सोचा कि बिल्कुल ये हम लोग अलग से, इसके अंदर अलग से न्यूट्रिएंट्स ऐड कर देंगे तो एक अच्छा न्यूट्रिशियस फूड बन जाएगा, ये लोगों के अंदर जाएगा तो माल न्यूट्रिशन की कंडीशन कंट्री में कम होगी। क्लियर हुआ? तो ये इसी वजह से फोर्टिफिकेशन को किया जाता है। फोर्टिफिकेशन के अंदर क्या होता है, यहाँ पर इसकी सिंपल सी डेफिनेशन है कि जानबूझकर, डेलिबरेटली जानबूझकर क्या करते हैं हम लोग, अपने एसेंशियल फूड्स के अंदर जो एसेंशियल माइक्रो न्यूट्रिएंट्स है उसका कंटेंट ऐड कर देते हैं, उसको बढ़ा देते हैं। मान लो चावल है, चावल के अंदर किसी विटामिन की कोटिंग कर दी, चावल के ऊपर किसी विटामिन की डस्टिंग कर दी, तो इससे यहाँ पर क्या होगा, उसके अंदर न्यूट्रिएंट्स ऐड हो जाएंगे अलग से, छोटे छोटे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स, विटामिन्स, मिनरल्स जो हैं वो ऐड कर दिए जाएंगे, जिसकी वजह से यहाँ पर क्या होता है, वो चावल और ज़्यादा न्यूट्रिशियस हो जाता है, उसके अंदर और ज़्यादा आपको न्यूट्रिशन देखने को मिलता है। अब जो ये फूड फोर्टिफिकेशन होता है, देखो ये केवल चावल के अंदर नहीं होता है, ये किसी भी फूड के अंदर फोर्टिफिकेशन देखने को मिलता है। अब ये तीन प्रकार के देखने को मिलते हैं। एक होता है कमर्शियल और इंडस्ट्रियल फोर्टिफिकेशन, यहाँ पर कुछ नहीं है, आटा मिला दिया और यहाँ पर कुकिंग ऑयल वगैरह, ये मतलब सिंपल सा है। उसके बाद दूसरा होम फोर्टिफिकेशन आपको देखने को मिलता है, ये भी बहुत सिंपल सा है। जो यहाँ पर कॉम्प्लेक्स टर्म है वो है बायो फोर्टिफिकेशन। बायो फोर्टिफिकेशन कैसे की जाती है मैं आपको समझाऊंगा, बट पहले हम लोग होम फोर्टिफिकेशन के बारे में समझते हैं। देखो होम फोर्टिफिकेशन क्या, आप घर में ही मिलावट कर सकते हो। मिलावट क्या मतलब कि घर में ही खाने के अंदर न्यूट्रिशन बढ़ा सकते हो। जैसे आपने कोई चीज़ खाई, उसमें विटामिन डी के ड्रॉप्स ऐड कर दिए, और क्या, क्योंकि विटामिन डी भी यहाँ पर एक ऐसा विटामिन है जिसकी कमी 90% लोगों के अंदर आज के टाइम पर देखने को मिलती है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, आपके अंदर ज़्यादा कमी है तो आप लोग विटामिन डी को ऐड कर सकते हो, मतलब ऐड कर दिया आपने, अलग से न्यूट्रिएंट ऐड कर दिया, इसी को हम लोग फोर्टिफिकेशन बोलते हैं। लेकिन ये सिंपल वाले हो गए। अब बात करें बायो फोर्टिफिकेशन की, तो बायो फोर्टिफिकेशन के अंदर जो फसल होती है उनकी ब्रीडिंग करवाई जाती है, ठीक है। दो फसल हो गई, अब इनकी ब्रीडिंग करवाई, ब्रीडिंग करवा के हमारे पास एक न्यूट्रिशन क्रॉप मिलता है, ये होता है बायो फोर्टिफिकेशन। अब बात करते हैं चावल की, हम लोग बात कर रहे थे तो चावल चर्चा में है इसलिए बात कर रहे थे। तो चावल का फोर्टिफिकेशन आखिरकार कैसे होता है, तो चावल का फोर्टिफिकेशन यहाँ पर आपको तीन तरीके से देखने को मिलेगा। एक तो हम उसके ऊपर कोटिंग कर देंगे चावल के ऊपर, या उसकी डस्टिंग कर देंगे, या फिर तीसरा प्रोसेस होता है एक्सट्रूजन का, ठीक है। एक्सट्रूजन का प्रोसेस यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट है और सबसे आप कह सकते हो कि यूज़ भी किया जाता है।
एक्सट्रूशन में क्या होता है, ये आप लोग ये पिक्चर देखो, इसके अंदर क्या होता है, जो चावल के टुकड़े होते हैं, टूटे फूटे जो चावल हो गए, इसको लेंगे, इसका आटा बना देंगे और फिर आटा बनाने के बाद क्या होगा, चावल का आटा बनाने के बाद यहाँ पर इसके अंदर हम चीज़ों को मिक्स करेंगे। मान लो इसके अंदर हमने चावल का आटा डाला, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स डाल दिए जो भी हमें ऐड करने थे माइक्रो न्यूट्रिएंट, जिससे कि यहाँ पर न्यूट्रिशन बढ़ेगा इसका। वाटर डाला, इनको मिक्स कर दिया, मिक्स करके आटा बनाया, एक्सट्रूजन मशीन में डाला, टेम्परेचर बढ़ा, उसके बेसिस पर यहाँ पर क्या होगा, ये आगे हमें कर्नल्स की फॉर्म में मिलेगा। ठीक है, कुछ इस प्रकार से काम किया जाएगा कि इसको फोर्टिफाइड राइस कर्नल्स बना दिए जाएंगे। कर्नल्स क्या, तो इस प्रकार से आपको ये चावल देखने को मिल जाएंगे जिसके अंदर न्यूट्रिएंट्स अलग से ऐड कर दिए गए हैं। ये एक्सट्रूजन का प्रोसेस है जो कि सबसे ज़्यादा किया जाता है। क्लियर हुआ? तो ये एक्सट्रूजन टेक्नोलॉजी कैसे काम करती है, ये सब कुछ लिखित में लिखा हुआ है, आप लोग यहाँ पर इसको देख पाओगे। अब क्वेश्चन दिमाग में ये आएगा कि सर हम लोगों को फोर्टिफिकेशन की ज़रूरत क्यों है, आखिरकार हम लोग क्या लिख सकते हैं इसके अंदर। तो लिख सकते हैं सबसे पहला पॉइंट कि भाई India के अंदर हाई लेवल ऑफ मालन्यूट्रिशन है वेमेन और बच्चों में, इस वजह से हम लोग यूज़ कर सकते हैं। प्लस दूसरा पॉइंट, यहाँ पे फूड मिनिस्ट्री के अकॉर्डिंग बात करें तो हमारे कंट्री में हर दूसरी वेमेन जो है एनीमिया से सफ़र कर रही है और हर बच्चा यहाँ पर, हर तीसरा बच्चा स्टंटेड है या चाइल्ड वेस्टेज की कंडीशन देखने को मिल रही है। उसकी उम्र के हिसाब से उसका वज़न कम है या उसकी उम्र के हिसाब से उसकी हाइट कम है, तो इस प्रकार का सिनेरियो देखने को मिल रहा है। उसके बाद बताया गया जो ये फोर्टिफिकेशन ऑफ फूड है, अगेन मतलब फूड के अंदर अलग से न्यूट्रिएंट्स को ऐड करना, ये यहाँ पर एक सूटेबल मेथड है। हम लोग बहुत आराम से इससे मालन्यूट्रिशन से लड़ सकते हैं, तो इसलिए इसकी ज़रूरत है। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप बोला गया, अगर हम लोग बात करें चावल की, देखो चावल यहाँ पर एक मूल फूड है, एक इंपॉर्टेंट फूड आपको ये देखने को मिल जाएगा, जिसको हमारे जितनी आबादी है उसकी दो तिहाई आबादी यहाँ पर चावल कंज्यूम करती है। और बताया गया जो per capita rice consumption India के अंदर, मतलब कि पर व्यक्ति के हिसाब से, तो वो हर महीने के अंदर एक व्यक्ति हर महीने 6.8 केजीज़ के आसपास राइस को कंज्यूम करता है। इसी वजह से राइस के अंदर बदलाव करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। राइस के अंदर फोर्टिफिकेशन कर देंगे तो इससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के अंदर क्या होगा, न्यूट्रिएंट्स पहुंच जाएंगे। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा तो क्या बनने के बाद तो स्वाद वाद सब बेकार हो जाएगा, अलग आएगा, है ना, कुछ ऐसा हो सकता है? तो ऐसा नहीं है, कोई भी चेंज नहीं आएगा। आप बनाने से पहले और बनाने के बाद भी बिल्कुल यहाँ पर सेम नज़र आएगा, फिजिकल प्रॉपर्टीज़ वगैरह सब कुछ बिल्कुल सेम नज़र आती है, ऐसा यहाँ पे बताया गया। भारत ने अपनी अपनी जो कैपेसिटी है वो कैपेसिटी खासकर फूड फोर्टिफिकेशन की कैटेगरी के अंदर बढ़ा रही है, बढ़ा ली है, जिससे कि काफ़ी तक मदद मिल रही है। फिर उसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन ये उठता है कि फोर्टिफिकेशन के फ़ायदे क्या होंगे। सबसे पहला फ़ायदा होगा कि भाई यहाँ पर लोगों की हेल्थ इंप्रूव होगी, जब लोगों के अंदर बॉडी के अंदर अच्छा खाना जाएगा तो। उसके बाद टेस्ट में कोई कमी नहीं आएगी। और दूसरा यहाँ पर न्यूट्रिशन जो है, न्यूट्रिशन लेवल बॉडी के अंदर बढ़ेगा, ऑब्वियस सी बात है, अलग से न्यूट्रिएंट्स ऐड करके दे रहे हैं। और इकॉनमी का एक सबसे बड़ा एडवांटेज देखने को मिलेगा, क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो फोर्टिफिकेशन एक चीपर प्रोसेस है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है कि अगर आपको दाम बढ़ाने भी हैं तो बहुत लंबे समय में एक से दो परसेंट की फूड वैल्यू बढ़ जाती है, ज़्यादा कोई इंक्रीमेंट देखने को मिलता नहीं है, तो इकॉनमी के लिए यहाँ पर काफ़ी बेनिफिशियल देखने को मिल जाता है।
उसके बाद आप केवल ना इसके फ़ायदे ही हैं, प्रॉब्लम्स भी हैं। हर यहाँ पर आप कह सकते हो चीज़ के दो पहलू हैं, उसके फ़ायदे नुकसान दोनों देखने को मिलेंगे। तो फ़ायदे पढ़ लिए। अब बात करते हैं प्रॉब्लम्स की। प्रॉब्लम्स के बाद बात करें तो फूड फोर्टिफिकेशन बेसिकली नेचर के अगेंस्ट में है, ठीक है, यही ऑथर कहना चाहते थे अभी आर्टिकल में जो हमने पढ़ा था। नेचर के अगेंस्ट में का मतलब है कि भाई यहाँ पर अगर आर्टिफिशियल तरीके से कोई ऐसा फूड हो, जैसे मिलेट्स के बारे में ऑथर ने चर्चा करी है कि भाई उसके अंदर पहले से चीज़ें अवेलेबल हैं, नेचुरली प्रकृति की देन है वो, लेकिन अब आपने एक ज़बरदस्ती आर्टिफिशियल तरीके से चीज़ों को उसके अंदर बढ़ा दिया है तो वो कहीं ना कहीं नेचर के अगेंस्ट में काम किया तो वो कुछ ज़्यादा फ़ायदा रहेगा नहीं उसका। अब नेचर के अगेंस्ट में काम किया है तो ऑब्वियस सी बात है जो उसकी बायो अवेलेबिलिटी है वो कम हो जाएगी, मतलब अगेन वही वाली बात, उसका जो कंजम्पशन रेट है वो कम हो जाएगा, कंज्यूम प्रॉपरली नहीं हो पाएगा। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको lack of immune boosting substance देखने को मिलेगा, मतलब कि वो खाना जो है आपका इम्यून सिस्टम ज़्यादा बूस्ट कर नहीं पाएगा और कभी-कभी ओवर न्यूट्रिशन की सिचुएशन देखने को मिल जाती है। कभी-कभी क्या होता है, यहाँ पर कोई व्यक्ति मेडिसिन वगैरह ले रहा है, ठीक है, तो क्या है कि अगर वो यहाँ पर इन चीज़ों को लेता है तो उसको प्रॉब्लम सफ़र करनी, प्रॉब्लम से सफ़र करना पड़ सकता है। ये सारी प्रॉब्लम्स आती हैं हमारी फोर्टिफिकेशन की। तो क्लियर हुआ, आपने दो तीन कॉन्सेप्ट समझ लिए हैं साइंस एंड टेक के, तो आपने यहाँ पर समझा आयरन डेफिशिएंसी को लेकर, उसके बाद यहाँ पर फाइटेट के बारे में बताया, देन उसके बाद आपने फोर्टिफिकेशन समझा। देन उसके बाद यहाँ पर दो छोटे छोटे आर्टिकल्स और हैं, उसको कवर करना है। सबसे पहला आर्टिकल बात करता है कि श्रीलंका किस प्रकार से अपनी डेट क्राइसिस को ओवरकम करेगा। देखो आपने इस आर्टिकल को पढ़ पढ़ लिया होगा, कितनी बार पढ़ लिया, पढ़ पढ़ के पक गए होंगे आप लोग। यहाँ पे बात की गई है श्रीलंका के क्राइसिस के बारे में, तो आपको पता ही होगा कि यहाँ श्रीलंका के अंदर फूड शॉर्टेज वगैरह देखने को मिला, फ्यूल शॉर्टेज देखने को मिला, इमरजेंसी लगा दी गई, फूड इमरजेंसी लग चुकी है। सिचुएशन इतनी ख़राब है कि लोग यहाँ पर खाना नहीं खरीद पा रहे हैं, एसेंशियल सामान यहाँ पर नहीं मिल पा रहा है लोगों को, ये हालात हो चुके हैं। इनकी एक टाइम पे जो फॉरेक्स रिजर्व है जो सात बिलियन डॉलर्स का हुआ करता था वो गिर के 2.8, 2.7 का पहुंच चुका है, तो मतलब पैसा भी यहाँ पर पूरी तरह से कंट्री के अंदर ख़त्म हो चुका है। फिर उसके बाद यहाँ पर बताया गया कि अभी भारत ने काफ़ी सारा सपोर्ट किया है, ऑब्वियसली बात है काफ़ी सारा पैसा दिया है। अगर हम लोग बात करें तो श्रीलंका आज के टाइम पर कैसे लड़ रहा है इन सिचुएशन से, तो श्रीलंका के लिए काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आ चुकी हैं। जो एसेंशियल फूड्स हैं, इनफैक्ट जो कुकिंग गैस है, केरोसिन है, इसके दाम भी बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं कि इनफैक्ट कस्टमर्स इसको परचेज ही नहीं कर पा रहे हैं, आम लोग यहाँ पर खरीद ही नहीं पा रहे हैं, उनके लिए चीज़ें अनअफोर्डेबल सी बन चुकी हैं। फिर उसके बाद बताया गया, अगर हम लोग बात करें श्रीलंका की, तो आज के टाइम पर श्रीलंका फ्यूल, फूड सप्लाई जो भी चीज़ें मेंटेन कर पा रहा है जैसे तैसे, वो बाहर की मदद से मेंटेन कर पा रहा है, जिसमें भारत ने काफ़ी सारा credit line billions of dollars हम लोगों ने प्रोवाइड करवाया श्रीलंका को, तो आज के टाइम पर श्रीलंका थोड़ा सा रन कर रहा है। और उसके बाद आप देख पाओगे श्रीलंका के अंदर पॉलिटिकल फॉलआउट भी देखने को मिलेगा। रिसेंटली इतना प्रोटेस्ट हुआ, लोग परेशान होकर प्रोटेस्ट करने लगे कि सरकार ही बेकार है, सरकार के अगेंस्ट में इतना प्रोटेस्ट किया कि आधे से ज़्यादा लोगों को रिज़ाइन करना पड़ा, ठीक है। अभी यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर जो है इनको भी रिज़ाइन करने के बारे में चर्चा की जा रही है कि भाई इनको भी रिज़ाइन करना चाहिए, इनको भी ख़त्म करना चाहिए। दूसरे यहाँ पर सरकार है जो मेंटेन करे, इनके बस की बात नहीं है, इनके अंडर में सब कुछ बेकार हो गया। फिर उसके बाद यहाँ पर अब बात की जा रही है आईएमएफ की। देखो एक वे फॉरवर्ड हो सकता है, मतलब एक सोल्यूशन हो सकता है श्रीलंका के लिए, वो यह है कि आपको इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड से पैसा मिल जाएगा। जो इंटरनेशनल लेवल पर एक मॉनेटरी फंड है वो पैसा दे सकती है, वो आपको बचा सकती है थोड़ा सा, ठीक है। तो श्रीलंकन इकोनॉमिस्ट ने यहाँ पर ये ऑब्जर्व किया कि वो लोग भी हमें कुछ सिचुएशन, कुछ यहाँ पर सजेशन देंगे, कुछ डील वगैरह करेंगे, कुछ कंडीशन रखेंगे, जिससे क्या होगा, चीज़ें और ज़्यादा बदतर हो जाएंगी। सबसे बड़ी बात यहाँ पर बोला गया कि भाई चीज़ें रिजॉल्व होंगी, आज नहीं तो कल यहाँ पर रिजॉल्व होने वाली हैं। There is no pain without gain, आपको पता होगा <laughs> नो गेन विदाउट पेन, है ना। <laughs> चलो वो कोई बात नहीं। अब यहाँ पर बोला गया, अगर हम लोग बात करें तो अभी क्या है ना कि जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है ये बेसिकली काफ़ी कुछ पैसा प्रोवाइड करवा सकता है श्रीलंका को, लेकिन उसके बीच में कुछ कंडीशंस वगैरह होंगी। कंडीशन वो होंगी कि भाई आप अपने कंट्री के अंदर थोड़ा बहुत मतलब हमारे हिसाब से भी काम करो, टैक्स रेट वगैरह काम कर दो, ठीक है। आप क्या कर सकते हो, टैक्स वगैरह घटा सकते हो, तो इससे क्या होगा, सरकार के पास पैसा नहीं आएगा, तो श्रीलंका वो करेगा नहीं। तो ये यहाँ पर एक क्राइसिस भी देखने को मिल सकता है। बस सजेशन यही है कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड इस फील्ड में उतर के आए और यहाँ पर सपोर्ट करे श्रीलंका को, ठीक है। तो आप लोग देख पाओगे ये सिचुएशन यहाँ पर समझाई गई। फिर उसके बाद एक अगला आपको आर्टिकल देखने को मिलेगा, बेसिकली एडिटोरियल ही है पूरा, मतलब ये हमारा जो सेक्शन आता है संडे का फ्रीक्वेंट आस्क क्वेश्चन का, ये पूरा का पूरा एडिटोरियल स्ट्रक्चर की तरह आता है, है ना। यहाँ पे एक आर्टिकल है जिसमें चर्चा की गई है स्पेक्ट्रम प्राइस ग्रो को लेकर। आपको पता होगा स्पेक्ट्रम क्या होता है, पहले तो आपको पता है कि आपके घर में जो इंटरनेट पहुँच रहा है वो बेसिकली स्पेक्ट्रम है, आप ऐसे समझ सकते हो, ठीक है। अब क्या है, उन इंटरनेट को कौन स-, मतलब सब आपको प्रोवाइड करवाना है, वो है टेलीकॉम कंपनीज। टेलीकॉम कंपनीज बोले तो, तो यहाँ पर वो है भारती एयरटेल, रिलायंस जियो, वोडाफोन, ये दो चार नाम आपको देखने को मिलता है। ये तीन नाम है बेसिकली, वोडाफोन आइडिया, एयरटेल और रिलायंस जियो। ये तीनों आज के टाइम पर दुनिया भर का नेट पूरा कंट्रोल कर रही है। दुनिया भर में इंटरनेट सर्विसेज को प्लस यहाँ पर जो भी आपको टेलीकॉम सर्विसेज मिल रही हैं वो इन तीनों कंपनीज़ के माध्यम से मिल रही हैं। अब रिसेंटली क्या होता है, रिसेंटली चर्चा ये होती है कि भाई इन कंपनीज़ को अब फाइव जी सर्विस देनी है। अब फाइव जी सर्विस देने के लिए नए नए टावर्स लगाने पड़ेंगे, नए नए इंस्टॉलेशन करना पड़ेगा। जैसे फोर जी सर्विसेज के लिए नए नए टावर्स लगाए गए, नया नया इंस्टॉलेशन किया गया। देखो होता क्या है, टावर लगा के एक टावर लगा दिया, उसमें थोड़ा सा खर्चा आया, फिर उसका दिया हमेशा के लिए पैसा कमाते रहते हैं, बहुत लंबा यहाँ पर पैसा कमाते हैं। अब इसको ले देखते हुए सरकार इनसे बहुत पैसा भी लेती है, बहुत पैसा यहाँ पर सरकार लेती है कि भाई आप इतना पैसा कमा रहे हो, थोड़ा सा हम लोग को भी दोगे, ठीक है। तो इसके बेसिस पर ये पैसा देते हैं। अब क्या हुआ, फाइव जी का टाइम आ गया, ये टेलीकॉम कंपनी से बोलते हैं कि हमें फाइव जी के अंदर उतरना पड़ेगा, अब फाइव जी लॉन्च करना पड़ेगा और फाइव जी के लिए यहाँ पर इंस्टॉलेशन लगेगा, वापस से पैसा काफ़ी सारा लगने वाला है, क्योंकि फाइव जी नहीं लाएंगे तो कंट्री इकॉनमी वहीं पर रुक जाएगी, ग्रोथ रुक जाएगी, क्योंकि यहाँ पर फाइव जी आएगा तो इससे काफ़ी सारे इंपैक्ट आपको देखने को मिलेंगे, चीज़ें थोड़ा सा बढ़ती हुई नजर आएंगी, ठीक है। प्लान्स बढ़ेंगे, सब्सक्रिप्शन बढ़ेंगे, इन कंपनीज़ का भी फ़ायदा होगा, इकॉनमी के ऊपर भी फ़ायदा होगा। तो ये बोला गया। अब इन कंपनीज़ ने ये बोला सरकार से कि भाई यहाँ पर कुछ हमारे ऊपर रहम करो, कट डाउन कर दो पैसा, ठीक है, कुछ तो कट डाउन कर दो कि मतलब कुछ तो माफ़ कर दो, कुछ तो पैसा छोड़ दो हमारे ऊपर। तो बेसिकली ये यहाँ पर इसी वजह से टेलीकॉम कंपनी नाराज़ हैं कि भाई हमें यहाँ पर पैसा अभी और खर्च करना है, इंस्टॉलेशन में पैसा लगेगा, तो कुछ पैसा कम कर दिया जाए, ठीक है। तो इन्होंने एक सिफारिश करी है, आप ऐसा कह सकते हो, किससे, यहाँ पर ये जो कंपनी है ट्राई, मतलब ये जो कंपनी है ना टेलीकॉम कंपनीज, ये सब ट्राई के अंदर में आती हैं। Telecom regulatory authority of India TRAI इनको मैनेज करता है। तो यहाँ पर ये बेसिकली सरकार से बोलते हैं भाई थोड़ा बहुत पैसा कम कर दो, जो भी पैसा आप ले रहे हो, ठीक है, जिसकी वजह से हम लोग थोड़ा सा हमें मदद मिल पाएगी। तो करम कम किया गया, यहाँ पे आप देख पाओगे टेलीकॉम कंपनीज का कहना यह है कि कम कर दो पैसा, और इसके बेसिस पर सरकार ने 40% यहाँ पर कम किया। टेलीकॉम रेगुलेटर ने सजेस्ट किया कि भाई आप पैसा कम कर दो, वेरियस बैंड्स पर 35 से लेकर 40% तक बेसिकली यहाँ पर कम कर दिया जाए तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो अभी बेसिकली यहाँ पर ये कम प्रॉपरली हुआ नहीं है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो एक प्रपोज प्राइस है कि इतना परसेंट यहाँ पे कम कर देना चाहिए, लेकिन उसके बाद भी आप देख पाओगे जो टेलीकॉम कंपनी से काफ़ी नाराज़ देखने को मिलेंगे। इनका कहना यह है कि ज़्यादा से ज़्यादा छूट मिल जाए तो ज़्यादा अच्छा है, अभी थोड़ा सा कम पैसा लेगी सरकार हमसे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, हम लोग भी ग्रो कर पाएंगे, हम लोग फाइव जी के अंदर प्रॉपरली उतर पाएंगे। ये यहाँ पर इन कंपनीज़ का कहना है। क्लियर हुआ? तो ये यहाँ पर बोला गया क्योंकि अभी फोर जी आया है, फोर जी के अंदर ही सारा काम किया गया है, फोर जी थोड़ा चला तो अब फाइव जी आ गया, अब फाइव जी के अंदर दुनिया भर की कंट्रीज़ आ चुकी हैं तो हमें भी आना पड़ेगा। हमें आने के लिए यहाँ पर क्या है, पैसा लगाना पड़ेगा और पैसे लगाने के लिए पैसा चाहिए, तो उसके लिए, उसके लिए क्या करना होगा, सरकार को थोड़ा सा हमसे कम पैसा लेना होगा। सरकार ही बहुत सारा पैसा आज के टाइम पर हमसे ले रही है। क्लियर हुआ? तो ये यहाँ पर स्पेक्ट्रम को लेकर ये पूरा का पूरा प्रोसेस देखने को मिलेगा जो कि मैंने आप लोगों को समझा दिया, ठीक है, सिंपल से शब्दों में। फिर उसके बाद आप देख पाओगे तो हमारे Newspaper का ओवरऑल डिस्कशन तो हो ही चुका है आज का, जो भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल थे। बाकी पेज नंबर 9 पर देखेंगे, यह है हमारा वर्ल्ड सेक्शन, दुनियादारी में क्या चल रहा है। यह आर्टिकल बात करता है कि भाई रशिया ने जो ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर हैं बोरिस जॉनसन, इनकी एंट्री को बैन कर दिया है, ठीक है। अब ये यूके के जो प्राइम मिनिस्टर आप देख पाओगे ये यूक्रेन पहुंचे, ठीक है, जेलेंस्की के साथ में यहाँ पर ये घूम रहे हैं और रशिया के ऊपर काफ़ी सारे उन्होंने सैंक्शन लगाया कि रशिया यहाँ पर अटैक करा यूक्रेन के ऊपर, तो रशिया ने भी उल्टा यहाँ पर क्या किया, इनकी एंट्री को बैन कर दिया कि भाई आप एंटर मत कर जाना वहाँ पर रशिया के अंदर में, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग देख पाओगे। तो रशिया ने यहाँ पर इनकी एंट्री को बैन किया। ये एक सिंपल सा आर्टिकल है, अगेन कहीं नहीं पूछा जाएगा, इसमें कोई भी ऐसी चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं निकल कर आती है जहाँ से आप लोग इसको एग्जाम में रिलेट कर पाओ। क्लियर हुआ? फिर उसके बाद एक चीज़ और यहाँ पे कवर करवानी थी, बाकी कुछ आर्टिकल्स है जो कि कुछ काम के नहीं है ज़्यादा, ठीक है। हाँ, एक आर्टिकल ये है, ये मैंने आपको कल ओवरऑल बता ही चुका था, इस वजह से मैंने इसको सबसे लास्ट में लिया है। आपको पता होगा कल मैंने स्टार्टिंग में ही इंडिया रशिया के डिफेंस रिलेशंस को कवर किया है, आपने नहीं देखा अभी तक तो फटाफट जाओ और उस वाले वीडियो के अंदर उन रिलेशंस को कवर कर लो। यहाँ पे बात की गई है एक रशियन फ्रीगेट है, ठीक है, रशियन फ्रीगेट की जो डिलीवरी है वो ऑन टाइम देखने को मिलेगी। आपको पता होगा रशिया यूक्रेन के वॉर के बीच में जो हमने डील्स कर रखी थी, हमने काफ़ी सारे हथियार रशिया से परचेज कर रखे थे, उसके अंदर काफ़ी डिले देखने को मिल रहा है, मतलब देरी से वो हमारे पास सामान पहुंच रहा है, सामान पहुंचेगा, तो इसमें एक कंसर्न बनता जा रहा है। यहाँ पे बोला गया कि देखो अभी तो हमने एस फोर हंड्रेड डील की, मतलब एस फोर हंड्रेड सिस्टम जो ये आपको डिफेंस सिस्टम दिख रहा है, इसकी हमने डील की थी 2018 के अंदर अक्टूबर में, और यहाँ पे हम लोग 5 यूनिट्स मंगा रहे हैं, 5 यूनिट्स हमारे पास आएंगी, जिसमें से पहले यूनिट हमारे पास ऑलरेडी आ चुकी है, सेकंड यूनिट इसकी आनी है। सेकंड यूनिट बेसिकली यहाँ पर क्या है, इस साल के एंड तक आ जाएगी, ये बताया गया, थोड़ा सा डिले इसके अंदर हो चुका है। लेकिन रशिया ने साथ में इसी के साथ साथ अश्योर ये भी किया कि इंडिया को ये तलवार क्लास की 2 स्टील फ्रिगेट्स यहाँ पर देने वाला है। फ्रिगेट्स मतलब ये जो आप कह सकते हो वॉरशिप, ऐसा जहाज़ जिसके अंदर काफ़ी सारे हथियार वगैरह लगे हुए हैं। एक कॉर्वेट होता है, फ्रिगेट होता है, फिर डिस्ट्रॉयर होता है, ठीक है। डिस्ट्रॉयर से कॉर्वेट और फ्रिगेट दोनों छोटे होते हैं, तो फ्रिगेट एक छोटे साइज़ का जहाज़ आपको देखने को मिलेगा। फिलहाल ये वॉरशिप ही होता है, वॉर में यहाँ पर मदद करता है। तो बेसिकली अंडर कंस्ट्रक्शन है, इन्होंने बोला, रशिया ने बोला कि आपको ये बिल्कुल टाइम पे मिलेगा। और यहाँ पे बोला गया है कि देखो जो फर्स्ट ये तलवार क्लास का स्टील फ्रिगेट होने वाला है, इसको डिलीवर करेंगे हम लोग 2023 के बीच के आसपास।
तो ये India को दिया जाएगा, ये यहाँ पर बोला जा रहा है। बाकी जो भारत ने डील करी है एस फोर हंड्रेड डील की, तो एस फोर हंड्रेड का कुछ तो हमारे पास आ चुका है, आपको पता होगा, जैसे मैंने आपको बताया अक्टूबर 2018 के अंदर एस फोर हंड्रेड सिस्टम की डील कर ली गई थी। तो इसका जो हम लोगों ने पहला यूनिट है वो हमने रिसीव कर लिया, प्लस इसके जो ट्रेनिंग इक्विपमेंट है, स्टिमुलेटर हैं, वो भी हमने ले लिए हैं, वो भी हमारे पास आ चुके हैं। और इसका जो पहला यूनिट आया है वो पहला यूनिट हमने तैनात कर दिया है, कहाँ पे, पंजाब वाले एरिया में, ठीक है। ये आप लोग देख पाओगे, जिसको हमारी इंडियन एयरफोर्स यहाँ पर ऑपरेशनलाइज करने वाली है। फिर उसके बाद इसका जो दूसरा यूनिट है वो इस साल के एंड तक आ जाएगा, ऐसा यहाँ पर बोला गया है, ठीक है। क्लियर हुआ? तो ये यहाँ पर चीज़ें बताई जा रही हैं। और उसके बाद हम लोग और भी बहुत सारी डील ऑब्वियसली बातें करने वाले हैं। अभी चीज़ें सुधरी नहीं है, अभी चीज़ें काफ़ी हद तक बेकार आपको देखने को मिल जाएंगी, ठीक है, India रशिया के बीच में, सॉरी रशिया यूक्रेन के बीच में। तो चीज़ें जैसी जैसी यहाँ पर इवॉल्व होंगी, जैसे जैसे ठीक होंगी, तो उसके बाद में हम लोगों की भी काफ़ी हद तक हेल्प मिलने वाली है। क्लियर हुआ? तो एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी। अगेन यहाँ पर कोई भी ऐसा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन नहीं है, बट यहाँ पर India रशिया के रिलेशंस मैंने कल कवर किए थे। बिल्कुल जो भी ये चीज़ें आपको दिख रही हैं ये मैंने कल आपको डिटेल से पढ़ाई हैं। प्लीज़ आप लोग कल वाले वीडियो में जो आप स्टार्टिंग में रहोगे तो स्टार्टिंग में इसको एक बार पढ़ लेना, ठीक है। डेफिनेटली आपको ये बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। फिर उसके बाद आपको पता होगा हम लोगों ने एक थंबनेल भी लगा रखा है, वो यह है कि लेमन के प्राइसेस ऑल टाइम हाई हो चुके हैं। आपको पता होगा नींबू के प्राइस लगातार इंक्रीज़ हो रहे हैं, नींबू इतना महंगा हो चुका है आज के टाइम पर। इनफैक्ट यहाँ पर दस रुपये का एक नींबू मिल रहा है बहुत सारी जगह पर, दस रुपये का कहीं पर जो बड़े साइज़ का नींबू वो मिल ही नहीं रहा है दस रुपये में भी। तो ये सिनेरियो देखने को मिल रहा है बहुत सारी जगह में। तो डिस्कस करते हैं आखिरकार क्या सिनेरियो है नींबू का और क्यों यहाँ पर ये प्राइसेस इंक्रीज़ हुए हैं इसके। अब दुनिया भर में इसकी चर्चा हो रही है तो अलग अलग Newspaper के आर्टिकल्स इसको कवर कर रहे हैं। आप देख पाओगे इंडियन एक्सप्रेस ने इसको एक्सप्लेन सेक्शन पर कवर किया। इन्होंने बताया कि भाई क्यों लेमन्स इतने कॉस्टली हो रहे हैं, कल का आर्टिकल है ये। तो यहाँ पे बताया गया देखो एक सिंगल लेमन जो है वो दस से पंद्रह रुपये में बिक रहा है। मैंने आपको बताया ना कहीं कहीं पर दस रुपये में जो बड़े साइज़ का हम नींबू दस रुपये में भी नहीं मिल रहा है, पंद्रह पंद्रह रुपये में एक एक नींबू मिल रहा है, ठीक है। बहुत सारे मार्केट्स के अंदर आप देख पाओगे हमारे देश में नींबू के ये प्राइस पहुँच चुके हैं, बताया गया। अब India के अंदर जो ये लेमन प्रोडक्शन है क्या है, प्लस प्रोडक्ट ये राइस पैसा कैसे बढ़ रहे हैं इसके ऊपर, वो सारी बातें हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहली चीज़ यहाँ पर आप लोग एक चीज़ ये देख पाओगे कि how much lemon is grown in the country. पहले मैं आपको कुछ डेटा बताता हूँ कि कितना नींबू भारत के अंदर ग्रो किया जाता है। अब जो ये फ्रूट है इसको हम लोग ग्रो करते हैं लगभग आप कह सकते हो three point one seven lakh hectare की एरिया के अंदर पूरे देश में इसको ग्रो किया जाता है। जो लेमन ट्रीज फ्लावर हैं, प्लस यहाँ पर आप कह सकते हो ये जो फ्रूट्स हैं ये आपको देखने को मिलेगा, लेमन ट्री फ्लावर्स हैं। और यहाँ पर साथ साथ यहाँ पर ये भी बताया गया ये फ्री, ये हम लोग को लगभग आप कह सकते हो एक साल में तीन बार फ्रूट देते हैं। अब बात करें आंध्र प्रदेश की, तो आंध्र प्रदेश यहाँ पर एक लार्जेस्ट लेमन ग्रोइंग स्टेट है, मतलब सबसे ज़्यादा नींबू कहाँ पे ग्रो किया जाता है तो आंध्र प्रदेश के अंदर ग्रो किया जाता है लगभग पैंतालीस हज़ार हेक्टेयर के अंदर। फिर उसके बाद यहाँ पे आप देख पाओगे महाराष्ट्र है, गुजरात है, ओडिशा है, Tamil Nadu है, प्लस और भी बहुत सारे लेमन ग्रोइंग एरियाज़ आपको देखने को मिलेंगे। फिलहाल ये तो टॉप के लेमन ग्रोइंग एरियाज़ है जहाँ पर सबसे ज़्यादा नींबू का प्रोडक्शन होता है। एक्चुअली हम बात करें तो भारत यहाँ पर प्रोड्यूस करता है लगभग thirty seven point one seven lakh ton of the fruit. तो यहाँ पर इतना हम लोग प्रोडक्शन करते हैं जिसमें से हम लोग कंज्यूम कर लेते हैं सारा। जो ये फ्रूट है ना इसको हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं ना इंपोर्ट करते हैं। तो नींबू एक्सपोर्ट इंपोर्ट कुछ नहीं होता, हम इसको जितना प्रोड्यूस करते हैं उतना कंज्यूम कर लेते हैं। अब बात करते हैं कितना कितना दाम बढ़ रहा है। तो पुणे के अंदर आप देख पाओगे जो होलसेल मार्केट है, अगर हम लोग 10 किलोग्राम का 10 किलो का जो बैग देखें नींबू का, वो बेसिकली आज के टाइम पर सत्रह सौ पचास रुपये का बिक रहा है। और 10 किलोग्राम का जो बैग है इसके अंदर लगभग 350 से 380 के आसपास नींबू होते हैं। तो एक नींबू का जो प्राइस है वो पाँच रुपये। अगर हम लोग बात करें, ये मैंने होलसेल मार्केट बताया, होलसेल के लेवल पर भी जब आप थोक में सामान खरीद रहे हो तब भी पाँच रुपये का एक नींबू मिल रहा है। लेकिन जो रिटेल प्राइस है, जब आप एक एक करके सामान खरीदते हो तो रिटेल प्राइस में जो सिंगल नींबू का प्राइस है पुणे के अंदर वो दस से पंद्रह रुपये का है, ये यहाँ पर बोला गया। और ये लगातार ग्रो हो रहा है, ठीक है। कुछ टाइम पहले ये बहुत ही ज़्यादा कम था ऐसा यहाँ पे बताया जा रहा है, आज के टाइम पर बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है। मतलब ऐसा होता नहीं है जैसा आज के टाइम पर अब की बार देखने को मिल रहा है। फिर उसके बाद बताया गया क्या रीज़न आखिरकार इतना दाम बढ़ रहा है, उसके पीछे कोई कारण तो होगा ही ना सर। हाँ, कारण तो है। एक मेजर रीज़न आपको देखने को मिलेगा वो यह है कि मानसून सीज़न, अगर हम लोग बात करें पिछले साल का, आ, पिछले साल का जो मानसून है वो एक्सेप्शनली यहाँ पर आप कह सकते हो अलग ही रहा। हुआ क्या, जो सितंबर और अक्टूबर का महीना था पिछले साल का, सितंबर और अक्टूबर 2021 की बात करें तो यहाँ पर हैवी रेनफॉल हो गई, ठीक है, भारी भरकम बारिश हुई, जिसकी वजह से जो लेमन्स हैं बेसिकली वो यहाँ पर सफ़र कर गए। क्योंकि जो लेमन्स ऑर्चर्ड्स होते हैं ये कहीं ना कहीं सेंसिटिव होते हैं एक्सेस मॉइस्चर से, मतलब कि एक्सेस अगर इन्हें मॉइस्चर मिलेगा या हैवी रेनफॉल हो गया तो यहाँ पर आप कह सकते हो इसके अंदर काफ़ी बुरा इफेक्ट देखने को मिलेगा, जो कि देखने को मिला है, ठीक है, ये आप लोग देख पाओगे। उसके साथ साथ यहाँ पर एक और रीज़न है, वो ये है कि आज के टाइम पर पेट्रोल के दाम बढ़ चुके हैं और आपको पता होगा रशिया यूक्रेन के वॉर की वजह से पेट्रोल के दाम बढ़े। अब पेट्रोल के दाम बढ़ने की वजह से क्या होगा, आपको होगा इसका क्या इंपैक्ट पड़ता है, तो इंपैक्ट ये पड़ता है कि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ जाता है। अब इसको ट्रांसपोर्ट करने के लिए कॉस्ट बढ़ जाएगा, ऑब्वियस सी बात है, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ेगा तो वो कहाँ से निकालेंगे, नींबू के प्राइस से निकालेंगे, तो वो चीज़ भी आप देख पाओगे। तो ये दो रीज़न है जिसकी वजह से नींबू के प्राइस रेगुलरली ग्रो होते हुए नजर आ रहे हैं। फिर लास्ट में मैंने आपके लिए आज देखो संडे है, संडे में कोई मेंस क्वेश्चन नहीं लिया है क्योंकि आपको डेली एक मेंस का क्वेश्चन दिया जाता है, बस संडे में नहीं है, बट फिर भी आप लोग एक एथिक्स का कोट अपने पास रख सकते हो लिखकर। तो मैंने सोचा कि मैं आपको बीच बीच में एथिक्स के कोट्स वगैरह भी देता रहूँगा। तो एथिक्स के कोट के अंदर सबसे एक इंपॉर्टेंट कोट है नेल्सन मंडेला जी का। इन्होंने मेंशन किया है education is the most powerful weapon we can use to change the world. तो एजुकेशन एक सबसे ज़्यादा ताकतवर हथियार है जिसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं दुनिया को बदलने के लिए। कोई भी अगर एजुकेशन के ऊपर टॉपिक लिखने के लिए आता है एस्से के अंदर या फिर कहीं पर भी कुछ भी आता है, मेंस आंसर राइटिंग के अंदर, जीएस पेपर वन के अंदर, जीएस पेपर टू के अंदर, कहीं पर भी एजुकेशन के ऊपर कुछ लिखने को आता है तो क्या कर सकते हो आप लोग इस वाले कोट को इंक्लूड कर सकते हो। तो आपके लिए काफ़ी सारे कोट्स ऐसे लाता रहूँगा और जिसको आप लोग अपने पास लिख के रखते रहो हर एक टॉपिक के रिगार्डिंग कि भाई हाँ इस टॉपिक में हम लोग ये वाला कोट यूज़ कर पाएंगे। क्लियर हुआ? तो ये हो गया हमारा आर्टिकल। अब ये हमारा न्यूज़पेपर एनालिसिस पूरा, बट लास्ट में हम लोग अपने क्वेश्चन को देखेंगे जो कि स्टार्टिंग में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था। मैंने आपसे बोला था कि क्वेश्चन का आंसर मैं आप लोगों को वीडियो के लास्ट में दूंगा। तो फटाफट इस क्वेश्चन के आंसर को भी देखते हैं। एक सेकेंड यार, ओपन हो जा।
तो 2017 में क्वेश्चन पूछा गया था कि भाई जो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स है इसको किसने पब्लिश किया है, तो इसका करेक्ट आंसर आपको ऑप्शन ए देखने को मिलेगा। ग्लोबल जेंडर गैप रिपोर्ट को पब्लिश किया गया है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के थ्रू। तो आई होप आप लोगों ने इसका करेक्ट आंसर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दिया होगा। तो इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने लेक्चर को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।